में। और इस वीडियो में हम लाए आपके लिए modern indian history के कुछ मोस्ट इंपॉर्टेंट फैक्ट्स हैं जो कि प्रीवियस ईयर्स में स्टेट PCS एग्जाम्स में पूछे जा चुके हैं, प्लस SSC CGL एग्जाम में पूछे जा चुके हैं, प्लस कई सारे कॉम्पिटेटिव एग्जाम्स में ये modern indian history के वन लाइनर gk फैक्ट और कॉन्सेप्ट हैं जो ये पूछे जा चुके हैं। और ये आपको अभी जो BPSC का एग्जाम और जो MPPCS का एग्जाम है और प्लस जितने भी स्टेट PCS एग्जाम है या SSC CGL के सबके लिए इंपॉर्टेंट हो सकते हैं। ये एक रिवीजन टाइप का वीडियो है, इसमें जितने भी modern indian history के जो मेन, अ, इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट होंगे वो हम इसमें देखेंगे। और this is presented by me Gyan Prakash Mishra, आप मुझे फॉलो कर सकते हैं। इसमें स्टार्ट करते हैं। देखिए, चौरी चौरा की घटना के बाद गांधी जी ने असहयोग आंदोलन यानी कि नॉन कॉपरेशन मूवमेंट को अपनी हिमालय जैसी भूल बताया था। इसके बारे में थोड़ा जान लेते हैं। देखिए, चौरी चौरा आंदोलन हो गया था 5 फरवरी 1922 को। 1920 में जब गांधी जी ने नॉन कॉपरेशन मूवमेंट चालू किया था, उसके बाद उसमें ये टर्म्स था कि ये जो होगा ये नॉन वायलेंट होगा, लेकिन उस ये, अ, कुछ लोगों की भीड़, ये एक लिकर शॉप थी वहां पे, वाइन की शॉप थी, दारू की, उसको, अ, हटाने के लिए ये वहां पे जमा हुई थी, तो उसका लीडर अरेस्ट कर लिया गया था। और फिर उसकी जो भी लोकल पुलिस थी वहां पे, उन्होंने, अ, जो क्राउड था वहां पे उनको डिस्पर्स करने के लिए शॉट किए थे और उसकी वजह से 3 सिविलियंस की डेथ हो गई थी। उसके बाद फिर 4 फरवरी 5 फरवरी को दो उन्नीस सौ बाईस को जितनी भी भीड़ थी वहां का जो लोकल पुलिस स्टेशन था चौरी चौरा गोरखपुर जो, जो नाम की जगह है वहां पे उसको जला दिया था और 22 या 23 लोग मर गए थे करीबन। उसके बाद फिर इंडियन नेशनल कांग्रेस ने थ्रू बारदोली रिजोल्यूशन 12 फरवरी 1922 को ये डिसाइड किया कि ये जो नॉन कॉपरेशन मूवमेंट है यानी कि असहयोग आंदोलन है, इसको वापस ले लेंगे, क्योंकि अभी जो जनता है इंडिया की वो तैयार नहीं है उतने जो गांधी जी के मेथड है वो अपने जो भी उनके मेथड थे उनसे वो, अ, ये सेक्रीफाइस नहीं करते थे, कॉम्प्रोमाइज नहीं करते थे। मेन चीज आपको याद रखनी है ये कि 5 फरवरी 1922 को चौरी चौरा कांड हुआ था। उसमें भीड़ ने एकदम से हमला कर दिया था पुलिस स्टेशन में और 22 लोग मारे गए थे 1922, और ये 22 लोग मारे गए थे, 22 पुलिस वाले। और फिर 12 फरवरी को इंडियन नेशनल कांग्रेस ने बारदोली रिजोल्यूशन लिया था, उसके थ्रू नॉन कॉपरेशन मूवमेंट हटाया था। तो ये क्वेश्चन आ सकता है कि किस रिजोल्यूशन या फिर किस सेशन में इंडियन नेशनल कांग्रेस ने डिसाइड किया कि, अ, ये जो चौरी, ये नॉन कॉपरेशन मूवमेंट है इसको वापस लेना है, तो वो बारदोली वाला जो रिजोल्यूशन था, बारदोली में सेशन था, उसके थ्रू। दूसरा है बंग भंग यानी कि बंगाल पार्टीशन। उसके बाद चालू हुआ था स्वदेशी आंदोलन। बंग भंग यानी कि बंगाल पार्टीशन जब कर दिया था लॉर्ड कर्जन ने, इसको अनाउंस किया था जुलाई 1905 में, 1905 में, और फाइनली ये टुक ये जो ये इफेक्टिव हुआ था 16 अक्टूबर 1905 को हुआ था। उस दिन लोगों ने रक्षाबंधन भी मनाया था एक दूसरे के ऊपर राखी बांध के। तो पूरा बंगाल उस दिन, पूरा बंगाल उबल रहा था और उसमें हुआ क्या था, जो ईस्ट वाले एरियाज हैं, ईस्ट बंगाल और वेस्ट बंगाल को ये सेपरेट कर दिया गया था। और रीजन ये दिया गया था कि एडमिनिस्ट्रेटिव बहुत डिफिकल्टी आ रही है, लेकिन एक्चुअली उनकी जो डिवाइड एंड ये रूल वाली पॉलिसी थी उसी पॉलिसी के तहत था ये। लेकिन फिर फाइनली ये स्वदेशी आंदोलन चालू हो गया था और जितने भी एक्सट्रीमिस्ट लीडर थे इन्होंने स्वदेशी को पूरे पहले बंगाल में किया, फिर धीरे धीरे और भी बढ़ाने की कोशिश की। फाइनली बंगाल रीयूनाइटेड हो गया था 1911 में। ठीक है, स्वदेशी मूवमेंट अगर आप विकीपीडिया पे देखेंगे तो एक एल एम भोले करके हैं और उन्होंने स्वदेशी मूवमेंट को इंडिया में पांच फेजेस में बांटा है। सबसे पहला स्वदेशी मूवमेंट था जो दादा भाई नौरोजी, गोखले, रानाडे, तिलक और जीवी जोशी, ये लोग 1850 से 1904 तक स्टार्ट किए थे। फिर जो एग्जैक्टली जो स्वदेशी आंदोलन के रूप में जो फेमस है, अगर आपको एग्जाम में पूछा जाएगा तो वो एग्जैक्टली सेकंड स्वदेशी मूवमेंट है ये। और ये पार्टीशन ऑफ बंगाल जब 1905 में लॉर्ड कर्जन ने कर दिया था उसके बाद चालू हुआ था ये। उसके बाद फिर और भी कई सारे महात्मा गांधी के जो स्वदेशी मूवमेंट थे वो सब थे। उसके बाद 1948 से 1991 तक जो इंडिया में लाइसेंस परमिट राज चला था और कई सारे रिस्ट्रिक्शन थे कि बाहर की टेक्नोलॉजी नहीं आ सकती थी, ये इंस्पेक्टर राज चलता था, उस सबसे रिलेटेड है वो। तो जो सेकंड स्वदेशी मूवमेंट है, यानी कि जो एग्जैक्टली जो modern indian history के लिए जो जानना जरूरी है, जो बंगाल के पार्टीशन के बाद हुआ था, वो किसके दौरान हुआ था, किसके वाइस रायशिप के दौरान हुआ था, ये लॉर्ड कर्जन के उस टाइम वाइस राय थे ये। और ये गांधी एरा से पहले सबसे one of the most populous ये मूवमेंट था। इसके चीफ आर्किटेक्ट कौन कौन थे? अरविंदो घोष, लोकमान्य बाल गंगाधर तिलक, बिपिन चंद्र पाल और लाला लाजपत राय, वी ओ चिदम्बरम पिल्लई, बाबू गेनू और ये सब थे। सबसे ज्यादा जो इसके इफेक्ट थे स्वदेशी मूवमेंट के वो बंगाल में थे और बंगाल में इवन इसको वंदे मातरम मूवमेंट भी कहा गया है। गांधी जी उस टाइम पे ब्रिटिश क्राउन से लॉयल थे। गांधी जी का वैसे भी काफी दिनों तक वो ब्रिटिश क्राउन के पक्ष में ही रहे कि उनको सपोर्ट करो और वो लोग ये मतलब धीरे धीरे हम लोगों को डोमिनियन स्टेटस देंगे। उन लोग जितने भी मॉडरेट थे उनका यही मानना था शुरू में कि जो भी ये ब्रिटिशर्स हैं वो अच्छा कर रहे हैं और यहाँ पे हम लोग आपस में लड़ जाएंगे, धीरे धीरे ब्रिटिशर्स हमको ये डोमिनियन भी दे देंगे और धीरे धीरे हमको फाइनली स्वराज दे देंगे और फाइनली हमको इंडिपेंडेंट भी कर देंगे। अगर आप देखें इंडियन नेशनल कांग्रेस की प्रथम महिला, प्रथम भारतीय महिला सरोजिनी नायडू थी। देखिए इंडियन नेशनल कांग्रेस से रिलेटेड कुछ फैक्ट लिखे हैं मैंने। पहली बात तो ये कि अगर ये क्वेश्चन आएगा कि first women president of Indian National Congress, तो उसका आंसर होगा एनी बेसेंट, जो कि 1917 में कलकत्ता का जो सेशन हुआ था उसमें बनी थी। और लेकिन अगर ये पूछा जाएगा कि first Indian women president of Indian National Congress, तब आंसर होगा सरोजिनी नायडू, जो कि 1925 में कानपुर सेशन में बनी थी।
फिर आईएनसी यानी कि इंडियन नेशनल कांग्रेस को 1885 में स्टार्ट किया गया था, फाउंड किया गया था बाय एलन ऑक्टेवियन ह्यूम। पहला सेशन हुआ था मुंबई में 1885 में, और ये वोमेश चंद्र बनर्जी, डब्ल्यू सी बनर्जी इसके अध्यक्ष थे। पहला सेशन हुआ था, उसमें 72 लोगों ने पार्टिसिपेट किया था, बॉम्बे में हुआ था ये। फिर अगर ये पूछा जाएगा कि who was the viceroy when the INC was founded, the viceroy name was Lord Dufferin. Lord Dufferin थे उस टाइम पे कांग्रेस के वॉइस, लॉर्ड डफरिन थे उस टाइम पे ब्रिटिश इंडिया के वायसराय जब इंडियन नेशनल कांग्रेस की स्थापना हुई थी। उसके बाद है कि देखिए जब कांग्रेस के अगर कई सारे फेसेस देखे जाएं तो 1885 से लेके 1905 तक मॉडरेट फेस रहा है। काफी इन लोग की डिमांड काफी ज्यादा लीनिएंट थी और सिर्फ ये मांगते थे कि हमको थोड़े से राइट्स दे दो, हमको जो भी लेजिस्लेटिव काउंसिल्स हैं या असेंबली है उसमें पार्टिसिपेट करने का मौका दे दो और हमको वोटिंग के अधिकार दे दो। तो मतलब जितने भी लीनिएंट मांगती हैं, ऐसा कोई इन लोग की रेडिकल डिमांड उस टाइम पे नहीं होती थी कि हमको इंडिपेंडेंस चाहिए डायरेक्ट ब्रिटिश रूल से। इनका मानना था कि जो ब्रिटिश रूल है ये धीरे धीरे इंडिया को सब बनाएगा और धीरे धीरे इंडिया में डोमिनेंट लाएगा, जो मैंने अभी बताया था आपको। अगर आप देखें वुमेन प्रेसिडेंट ऑफ आईएनसी यानी कि इंडियन नेशनल कांग्रेस, इस पे कोई भी क्वेश्चन आता है तो सबसे पहली बात तो ये है कि पहली भारतीय महिला जो कि इंडियन नेशनल कांग्रेस के अध्यक्ष थी वो थी सरोजनी नायडू 1925 में। लेकिन अगर पहली महिला की बात की जाएगी यानी कि first women president of Indian National Congress, वो मैंने अभी आपको बताया एनी बेसेंट थी 1917 के कैलकाटा अधिवेशन में। और टोटल वुमेन प्रेसिडेंट अभी तक इंडियन नेशनल कांग्रेस में तीन रही है, ये क्वेश्चन कल क्विज में भी हमने पूछा था। और वो तीन कौन कौन सी हैं? सबसे पहली थी एनी बेसेंट, सेकंड नंबर पे बनी थी सरोजनी नायडू, थर्ड नंबर पे बनी थी नेली सेनगुप्ता। ये सबके बारे में लिखा हुआ है। एनी बेसेंट बनी थी 1917 में कोलकाता में, कैलकाटा में, और सरोजनी नायडू बनी थी 1925 में कानपुर वाले सेशन में, और नेली सेनगुप्ता बनी थी 1933 में कैलकाटा में। तो अगर इंडिपेंडेंस से पहले की बात करें तो सिर्फ तीन वुमेन प्रेसिडेंट थी इंडियन नेशनल कांग्रेस की, उन तीनों के नाम ही लिखे हुए हैं। ये आपका क्वेश्चन एग्जाम में आ सकता है, इसलिए मैंने बताया आपको। फिर सबसे पहला जो स्प्लिट हुआ था इंडियन नेशनल कांग्रेस का वो हुआ था 1907 में, सूरत में सेशन था वो, और उसकी प्रेसिडेंसी यानी कि अध्यक्षता किसने की थी? रास बिहारी घोष जी ने। तो पहला जब सूरत स्प्लिट हुआ था, पहला स्प्लिट हुआ था इंडियन नेशनल कांग्रेस का, उसके बाद भी कई सारे हुए। जब ये मॉडरेट्स और एक्सट्रीमिस्ट में आपस में लड़ाई हो गई थी कि किसके गढ़ में सेशन होगा, और फिर फाइनली मॉडरेट्स जीत गए थे और जो एक्सट्रीमिस्ट थे उनको निकाल दिया गया था। उस टाइम ये जो मॉडरेट्स, ये रास बिहारी घोष थे, ये भी मॉडरेट्स के सपोर्टर थे, तो इन्होंने अध्यक्षता की थी 1907 में सूरत अधिवेशन में हुआ था ये।
एक और फैक्ट है, फिर ये और कुछ और फैक्ट देख लेते हैं। जैसे इंडियन नेशनल कांग्रेस का अगर आप देखें कि फ़र्स्ट इंग्लिश इंग्लिश मैन यानी कि पहला अंग्रेज़ कौन था जो इंडियन नेशनल कांग्रेस का अध्यक्ष बना था, उसका नाम था जॉर्ज यूल। अट्ठारह में बना था ये। जॉर्ज जॉर्ज यूल है ये। अट्ठारह वाले इंडियन नेशनल कांग्रेस के सेशन में ये प्रेसिडेंट बना था और ये सेशन कहाँ पे हुआ था? इलाहाबाद में। हिंदी में बोला था इसको Allahabad. Youngest president of Indian National Congress अभी तक के कौन रहे हैं? मौलाना अबुल कलाम आज़ाद। इनके बारे में हम कई सारे फैक्ट देखेंगे अभी थोड़ी देर में। मौलाना अबुल कलाम आज़ाद ये पहले इंडिया के इंडिया के पहले एजुकेशन मिनिस्टर भी रहे हैं और इनके नाम पे नेशनल एजुकेशन डे भी मनाते हैं 11 नवंबर को। ये सबसे पहले रहते 1923 में एक दिल्ली में सेशन हुआ था स्पेशल और उसके बाद 1940 से लेकर 46 तक लगातार छह सालों तक रहे। तो इनके बारे में ये भी फैक्ट आप जान लीजिए कि अगर आपसे ये पूछा जाए कि इंडिपेंडेंस से पहले सबसे लंबी अवधि तक इंडियन नेशनल कांग्रेस का प्रेसिडेंट कौन रहा है, वो रहे हैं अबुल कलाम आज़ाद। आज़ाद नाम से ये अपनी जो भी राइटिंग थी वो लिखते थे। पहला अगर पूछा जाएगा कि पहला मुस्लिम कौन था जो कि इंडियन नेशनल कांग्रेस का प्रेसिडेंट बना था, तो वो थे बदरुद्दीन तैयबजी। और ये मद्रास में बने थे अठारह में। देखिए, पहला हुआ था अठारह में, मतलब तीसरे वाले में, जो तीसरा वाला इंडियन नेशनल कांग्रेस का सेशन था, उसमें मुस्लिम्स को इनवाइट किया गया था कि वो भी पार्टिसिपेट करे और उनको अध्यक्ष भी बनाया गया था। बदरुद्दीन तैयबजी थे ये। ये बने थे अठारह में मद्रास में। तो पहला हुआ डब्ल्यू सी बनर्जी, दूसरा ये दादा भाई नौरोजी और तीसरा ये बदरुद्दीन तैयबजी ने मद्रास में। नेशनल सॉन्ग जो वंदे मातरम है, पहली बार गाया गया था अठारह वाले सेशन में कोलकाता में। आप कमेंट करके बताइए कि नेशनल एंथम कब गाया गया था और किस सेशन में गाया गया था, किस सन में? मैंने बताया था आपको पहले। नेशनल एंथम देखिए अभी चलिए इसमें लिखा हुआ है, नेशनल एंथम जनगणमन ये पहली बार गाया गया था 1911 के कोलकाता के सेशन में और इसके दो वर्जन है, आप बताइए। एक होता है, आप उन दोनों के कमेंट लिख के बताइएगा, मैं बता दूँगा बाद में। तो नेशनल सॉन्ग और नेशनल एंथम की अगर आप बात करें, दोनों ही कोलकाता में ये सबसे पहली बार गाए गए थे, जो कोलकाता में सेशन हुए इंडियन नेशनल कांग्रेस के। नेशनल जो सॉन्ग है वंदे मातरम, उसको पहली बार अठारह में गाया गया था और नेशनल जो एंथम है उसको पहली बार 1911 में गाया गया था। फिर एक ये क्वेश्चन कई बार आ चुका है कि स्टुटगार्ट यानी कि जर्मनी में, ये जर्मनी में स्टुटगार्ट नाम की जगह है, वहाँ पे इंटरनेशनल सोशलिस्ट कॉन्फ्रेंस हुआ था और उसमें सबसे पहले झंडा किसने फहराया था, ये क्वेश्चन आ चुका है। तो ये मैडम बीका जी कामा थी ये ये इन्होंने 1907 में और जर्मनी में जाके वहाँ पे इंटरनेशनल सोशलिस्ट कॉन्फ्रेंस हुई थी स्टुटगार्ट जर्मनी में, वहाँ पे एक कलकत्ता बेस्ड फ्लैग था, उसको पहली बार ये फहराया था। और ये देखिए ये फ्लैग ये दिया हुआ है, ये मैंने विकिपीडिया से डाउनलोड किया है। इस टाइप का फ्लैग था, बीच में वंदे मातरम लिखा था और ये एक तरफ चाँद बना हुआ था, एक तरफ सूरज और ये ऊपर कमल। उस टाइम ये फ्लैग हुआ करता था, 1907 की बात है ये। तो ये क्वेश्चन आ, आ, कई बार आ चुका है, ये आप इसको रट लीजिएगा एकदम। बिहार में चंपारण में गांधी जी ने सबसे पहला अपना सत्याग्रह किया था। बिहार में देखिए गांधी जी 1915 में वापस आ गए थे इंडिया में, और फिर सबसे पहले उन्होंने एक डेढ़ साल तक पूरे भारत की यात्रा करते रहे। फिर राजकुमार शुक्ला एक करके बंदे थे, उन्होंने बुलाया था गांधी जी को कि वहां पे चंपारण में नील के जो किसान हैं उनके उनका बहुत शोषण हो रहा है और जो, जो भी वहाँ के नील की खेती करने वाले ब्रिटिशर्स हैं उनको बहुत परेशान कर रहे हैं। ये सब जो तीन काठिया सिस्टम था, तीन बटा बीस, यानी कि जितनी भी आप, जितना भी आपके पास लैंड है और उसमें तीन काठिया सिस्टम is related to Champaran, तो मतलब जितना भी आपके पास लैंड है उसका थ्री बटे ट्वेंटी जो भाग होगा उसमें आपको नील की खेती करनी पड़ेगी। नील यानी कि इंडिगो, उसी से रिलेटेड था ये पूरा मूवमेंट। तीन कटिया मतलब तीन बटा बीस। फिर अहमदाबाद में मिल स्ट्राइक हो गई थी, उसमें वहां पे लोगों को बोनस और सैलरी का इशू था। फिर खेड़ा सत्याग्रह में फेमाइन आ गया था, लेकिन जो ब्रिटिश सरकार थी फिर भी उन्होंने अपना लैंड रेवेन्यू नहीं घटाया था और जो टैक्स था उसके लिए। फिर ये तीन जो आंदोलन थे सबसे पहले किए थे गांधी जी ने। तो आप ये याद रखिएगा गांधी जी ने केक खाया था, आते ही जैसे इंडिया में आए उनको केक मिल गया। सबसे पहले चंपारण, फिर अहमदाबाद और फिर खेड़ा। फिर उसके बाद तो कई सारे हुए, फिर रॉलेट एक्ट, फिर नॉन कॉपरेशन मूवमेंट और सिविल डिसोबीडिएंट मूवमेंट और कई सारे हुए, इंडिविजुअल सत्याग्रह और क्विट इंडिया, फिर तो आप जानते ही हैं। तो गांधी जी के पहले तीन ये मूवमेंट थे, सी ए के, केक आप याद रखिएगा, केक गांधी जी खाते थे, जैसे इंडिया में आया उनको केक खिलाया गया था। चंपारण सत्याग्रह तीन कटिया सिस्टम था, तीन बटा बीस से अभी मैंने बताया आपको, जितना भी लैंड है उसका तीन बटा बीस भाग में आपको जो भी वहां के किसान थे उनको इंडिगो प्लांटर्स, इंडिगो का प्लांट करना था और इंडिगो प्लांटर्स ने बहुत परेशान कर रखा था। राजकुमार शुक्ला के बुलावे पे आए थे ये। मिल स्ट्राइक में सैलरी और बोनस इश्यू था और खेड़ा सत्याग्रह में फेमाइन और पॉवर्टी और फार्मर्स रिलेटेड टैक्स इश्यू थे। चलिए बहुत देर हो गई, एक क्वेश्चन का आप आंसर दीजिए। एक ये एक अरावीपुरम मूवमेंट था, ये किसने स्टार्ट किया था, इसका नाम लिख के बताइएगा कमेंट पे।
फिर देखें अगर हम सरफरोशी की तमन्ना अब हमारे दिल में है, देखना है ज़ोर कितना बाजुए कातिल में है, ये किसने बोला था? ये बोला था राम प्रसाद बिस्मिल जी ने। राम प्रसाद बिस्मिल जी एक पोइट भी थे, पैट्रियोटिक पोइट बोलते हैं इनको, हिंदी में भी लिखते थे, ये उर्दू में भी लिखते थे और कई सारे इनके नेम थे, मतलब कई सारे नामों से लिखते थे, ये राम नाम से लिखते थे, अज्ञात नाम से लिखते थे। बिस्मिल इनका नाम काफी पॉपुलर हुआ था, तभी इनके लास्ट में देखिए नाम में भी जुड़ा हुआ है राम प्रसाद बिस्मिल। इन्होंने मैनपुरी कॉन्स्पिरेसी जो 1918 में हुई थी उसमें पार्टिसिपेट किया था। काकोरी जो लूट कांड हुआ था, जो कॉन्स्पिरेसी हुई थी 1925 में, उसमें भी इनका रोल था राम प्रसाद बिस्मिल जी का। और ये one of the founding members थे जो रिवॉल्यूशनरी ऑर्गेनाइजेशन था हिंदुस्तान रिपब्लिकन एसोसिएशन, जिसको कि शहीद भगत सिंह के इन्वॉल्वमेंट के बाद एचएसआरए बना दिया गया, यानी कि हिंदुस्तान सोशलिस्ट रिपब्लिकन एसोसिएशन। और ये एचएसआरए का फॉर्म हुई थी 1928 में फिरोज शाह कोटला में, नई दिल्ली में। तो ये आपको फैक्ट आपको याद रखने हैं ये सब कुछ। फिर देखिए एक आपने देखा होगा कि एक पूना ये ये लाहौर में रिजोल्यूशन लिया गया था और वहां पे पूर्ण स्वराज की मांग की गई थी, लेकिन उससे भी पहले सबसे पहले पूर्ण स्वराज या पूर्ण स्वतंत्रता की मांग की थी मौलाना हसरत मोहानी जी ने 1921 में। ये फैक्ट आ चुका है, BPSC में आ चुका है ये वाला, और कई यूपी पीसीएस में भी आ चुका है एक दो बार ये क्वेश्चन। तो अगर ये पूछा जाएगा कि सबसे पहली बार पूर्ण स्वराज स्वतंत्रता की मांग किसने की थी, तो वो वहां पे नहीं है, पूर्ण स्वराज वाला जवाहरलाल नेहरू जी ने नहीं की थी, उनसे भी पहले उन्होंने तो उन्नीस सौ उनतीस वाले सेशन में की थी, 1921 में मौलाना हसरत मोहानी जी ने की थी। करम शाह जी ने पागल पंथ की स्थापना की थी। पागल पंथ एक सोशियो रिलीजियस ऑर्डर था जो कि लेट एटीन सेंचुरी में डेवलप हुआ था बंगाल रीजन में, और ये एक्चुअली एक मिक्सचर था हिंदुइज्म, सूफिज्म, एनिमिज्म। एनिमिज्म का मतलब होता है कि जो नेचुरल ऑब्जेक्ट होते हैं, जैसे रिवर हो गई, रॉक हो गई, पेड़ पौधे हो गए, इन सब के भी सोल होती है, इन सब के भी आत्मा होती है, इन सब के भी स्पिरिट होती है। तो यही हिंदुइज्म, सूफिज्म और एनिमिज्म को मिला के तीनों का एक मिक्सचर के लिए एक सोशियो रिलीजियस ऑर्डर था ये। पहले इसको स्टार्ट किया था टीपू शाह ने और फिर इनके सन यानी कि लड़के करम शाह जी ने इसको कंटिन्यू किया था, पागल पंथ। आजाद हिंद फौज के बारे में आप सब लोग जानते ही होंगे, ये सुभाष चंद्र बोस, नेताजी जिनको बोलते हैं, नेताजी सुभाष चंद्र बोस से रिलेटेड है ये। और इसकी अगर देखिए जाए एग्जैक्टली जो स्थापना, जो स्टार्टिंग हुई थी वो सिंगापुर में हुई थी। और ये जो इंडियन हमारी आर्मी है उसका भी पहले का एक समय, एक तरह से रूप है ये, पहले और एक बार आजाद हिंद फौज की गई थी। तो ये आर्मी यूनिट थी प्रोविजनल इंडियन गवर्नमेंट की जो कि एक्साइल में थी, और ये आजाद हिंद थी। और ये देखिए सिंगापुर में स्टार्ट हुई थी और फिर बाद में इसको जापान ने सपोर्ट किया था during second world war. Azad Hind Fauj के बारे में कुछ और फैक्ट देख लीजिए। ये नेताजी सुभाष चंद्र बोस की इंडियन नेशनल आर्मी का दूसरा नाम है आज़ाद हिंद फौज। ये देखिए एग्जैक्टली इसको जो फाउंड किया था, जो इसके फाउंडर थे वो थे मोहन सिंह, कैप्टन मोहन सिंह। तो ये अगर क्वेश्चन आएगा कि who was the founder of Azad Hind Fauj, तो वो थे कैप्टन मोहन सिंह। फिर उसके बाद ये सिंगापुर में फॉर्म हुई थी और जो भी उस टाइम के इंडियन प्रिजनर्स ऑफ वॉर थे उन सबने मिलकर सिंगापुर में आजाद हिंद फौज की स्थापना कर ली। फाइनली इसको लीड किया था सुभाष चंद्र बोस, नेताजी सुभाष चंद्र बोस ने, तो इनको रिवाइव किया था और ये सब जो भी इसका ये हुआ था वो नेताजी सुभाष चंद्र बोस जी ने किया था जब ये साउथ ईस्ट एशिया में पॉलिटिक्स में 1943 में आए थे। और इनकी लीडरशिप में फिर कई सारे जो एक्स प्रिजनर थे और जो सिविलियन वॉलंटियर्स थे मलेशिया के और बर्मा के, उन्होंने भी ये आजाद हिंद फौज को ज्वाइन किया था। 23 मार्च 1931 का डेट आप याद रख लीजिए, इस दिन बीआरएस यानी कि भगत सिंह, राजगुरु और सुखदेव को फांसी हुई थी 23 मार्च 1931। ये क्वेश्चन आ चुका है कई बार कई सारे स्टेट PCS एग्जाम में। बीआरएस एक फॉर्म है, देखिए मैंने कई सारे आपको, जो लोग मेरे रेगुलर फॉलोअर होंगे, जो रेगुलर मुझे सुनते होंगे, उनको मैंने बताया होगा कई सारे कि आप एक जहाँ पढ़ते हैं वहाँ एक पेज अपना बना के रख लीजिए, एक पूरा चार्ट पेपर तैयार कर लीजिए और जैसे ऐसे छोटे छोटे फॉर्म है इसको उस पर लिख लीजिए और बगल में उसका छोटा सा एक्सप्लेनेशन लिख लीजिए कि भगत सिंह, राजगुरु, सुखदेव और 23 मार्च 1931 हैंग्ड। तो ये ऐसे आपको एग्जाम जैसे अभी 12 तारीख को है तो उस चार्ट पेपर को अगर आप देखेंगे तो कई सारे छोटे छोटे कॉन्सेप्ट उसमें लिखे रहेंगे और ये सब एग्जाम में काफी इंपॉर्टेंट होते हैं, याद करने में काफी आसानी रहती है। आते जाते आप कहीं भी निकलते हैं, कुछ करते हैं तो वो अगर वॉल पे नजर पड़ती रहती है तो अच्छा रहता है। अठारह सौ सत्तावन में भारत का गवर्नर जनरल कौन था? वो था लॉर्ड केनिंग। लॉर्ड केनिंग के टाइम पे ये रिवोल्ट हुआ था 1857, जिसको कि first war of Indian independence भी बोलते हैं। लॉर्ड केनिंग के बारे में कुछ gk देख लेते हैं। अठारह सौ छप्पन से बासठ तक रहे हैं ये और ये फर्स्ट वायसरॉय ऑफ इंडिया हैं। इनसे पहले गवर्नर जनरल की पोस्ट चलती थी, तो ये फर्स्ट वॉइस रहे हैं ये। इनके टाइम पे उन अठारह सौ सत्तावन का विद्रोह हुआ था जिसको कि उन्होंने सप्रेस कर दिया था सक्सेसफुली। फिर उसके अलावा इंडियन काउंसिल एक्ट 1861 पास कर दिया था इन्होंने इनके टाइम पे, जिसमें कि इंडिया में पोर्टफोलियो सिस्टम स्टार्ट हुआ था, इंट्रोड्यूस हुआ था। पोर्टफोलियो का मतलब वही है कि जैसे आज एक एनर्जी के जो मिनिस्टर होते हैं वो अलग होते हैं, हेल्थ के मिनिस्टर अलग होते हैं, इंफ्रा के मिनिस्टर अलग होते हैं, तो वही होता है पोर्टफोलियो। और वो लॉर्ड केनिंग के टाइम पे इंट्रोड्यूस हुआ था इंडिया में थ्रू इंडियन काउंसिल एक्ट 1861।
इन्होंने जो बहुत ही विवादित थी डॉक्ट्रिन ऑफ लैप्स, ये लॉर्ड डलहौजी ने जो स्टार्ट की थी उसको भी वापस ले लिया था। और यही एक्चुअली एक मेन रीजन था अठारह सौ सत्तावन का विद्रोह का। अठारह सौ सत्तावन के कई सारे रीजन थे, पॉलिटिकल भी थे, सोशल भी थे और एडमिनिस्ट्रेटिव भी थे, इमीडिएट रीजन भी थे, इकोनॉमिक रीजंस भी थे, कई सारे रीजन थे। उनमें से एक ये था डॉक्ट्रिन ऑफ लैप्स। और इनके टाइम पे, लॉर्ड कैनिंग के टाइम पे इंडियन हाई कोर्ट एक्ट का भी इनेक्टमेंट हुआ था, इंडियन पेनल कोड एक्ट का भी इनेक्टमेंट हुआ था, बंगाल रेंट एक्ट भी इनके टाइम पे आया था और introduction of income tax on experimental basis भी ये सब इनके टाइम पे आया था। ये मैं इसलिए बता रहा हूँ क्योंकि ऐसे क्वेश्चन आते हैं कि कुछ आपको इवेंट दे देंगे और ये पूछेंगे कि जैसे ये इंडियन हाई कोर्ट एक्ट किसके टाइम पे हुआ था और चार ऑप्शन दे देंगे, तो उसमें ऑप्शन आपको चूज करना पड़ेगा लॉर्ड कैनिंग। दूसरे क्वेश्चन का वक्त आ चुका है। मोपला अपराइजिंग हुई थी केरला में, मालाबार में, तो उसमें जो नहीं ये क्वेश्चन नहीं है, एक दूसरा क्वेश्चन ये है कि हिंदू पैट्रियट ये किसने लिखा था, ये आप कमेंट करके बताइएगा, हिंदू पैट्रियट। चलिए आगे बढ़ते हैं। चित्तरंजन दास 1922 में गया में अधिवेशन हुआ था इंडियन नेशनल कांग्रेस का, तो उसके अध्यक्ष थे चित्तरंजन दास और उसमें स्वराज पार्टी का इस्टेब्लिशमेंट हुआ था। देखिए जब नॉन कॉपरेशन मूवमेंट ले लिया गया था, गांधी जी ने वापस ले लिया था, चौरी चौरा कांड हो गया था उसकी वजह से, तो उसमें ये हुआ था कि कुछ लोग प्रो चेंजर हो गए थे कि वो चेंज करना चाहते थे, कुछ लोग ने नो चेंजर हो गए थे कि वो गांधी जी ने जो बोल दिया वही ठीक है, कि गांधी जी ने वापस लिया है तो गांधी जी बोल रहे हैं तो कुछ बात होगी। तो जो नो चेंज, जो प्रो चेंजर थे वो थे स्वराज पार्टी वाले, मोतीलाल नेहरू और सी आर दास ने, इन्होंने जाके अपनी अलग पार्टी बना ली। इन्होंने बोला कि हमको अलग पार्टी बना दो और हम काउंसिल में जाके और वहाँ पे जो भी उनका अपनी बात रखेंगे और जो अगर वो लोग कुछ गलत करेंगे तो उसको नहीं रोकेंगे वहाँ पे। उसके अध्यक्ष, मतलब अगर स्वराज, ये पूछा जाएगा कि स्वराज पार्टी पहली बात की स्थापना किस इंडियन नेशनल कांग्रेस के सेशन में हुई थी, वो गया सेशन में हुई थी। और दूसरी बात कि उस जब स्वराज पार्टी की स्थापना हुई और जिस सेशन में उसके अध्यक्ष का क्या नाम था, चित्तरंजन दास, 1922 में। 1922, 20 से 22 तक नॉन कॉपरेशन मूवमेंट या फिर असहयोग आंदोलन हुआ था। उसमें बिहार में एक मान्यता ये भी थी क्योंकि उनकी जीत तो होगी क्योंकि गांधी जी धर्म के प्रतीक है और उनके साथ है गांधी जी। फिर अगर आप देखें ऑल इंडिया किसान सभा, इसकी स्थापना हुई थी इंडियन नेशनल कांग्रेस के 1936 वाले सेशन में, जो कि लखनऊ में हुआ था। और इसको, इसमें ऑल इंडिया किसान सभा के जो सबसे पहले प्रेसिडेंट थे वो थे स्वामी सहजानंद सरस्वती जी।
तो स्वामी सहजानंद सरस्वती ने भूमि और जल मार्ग के राष्ट्रीयकरण की मांग के साथ अखिल भारतीय संयुक्त किसान सभा यानी कि ऑल इंडिया किसान, ऑल इंडियन AIKS का गठन 1936 में किया था। 1936 में, मतलब आप याद रखिएगा ऑल इंडिया किसान सभा, ये क्वेश्चन एग्जैक्ट यही आया हुआ है क्वेश्चन, कई बार आ चुका है क्वेश्चन कई सारे स्टेट PCS एग्जाम में। तो ये इससे रिलेटेड फैक्ट याद कर लीजिए। ऑल इंडिया किसान सभा स्टार्ट कब हुई और इसके फाउंडर कब है? 1936 में इंडियन नेशनल कांग्रेस का लखनऊ में सेशन हुआ था और इसके जो फाउंडर थे, जो पहले प्रेसिडेंट थे, वो थे स्वामी सहजानंद सरस्वती। और 1936 में इंडियन नेशनल, देखिए ये इसके अध्यक्ष थे ऑल इंडिया किसान सभा के, इंडियन नेशनल कांग्रेस के उस समय अध्यक्ष दूसरे थे। जब ये पास हुआ था 1936 में, तब इंडियन नेशनल कांग्रेस की अध्यक्षता की थी जवाहरलाल नेहरू जी ने 1936 और 37 दोनों में। 36 में लखनऊ में हुआ था जब ऑल इंडिया किसान सभा बनी और ऑल इंडिया किसान सभा ने अपना पहला प्रेसिडेंट स्वामी सहजानंद सरस्वती को नियुक्त किया था। तो ये क्वेश्चन भी आ सकता है कि जब ऑल इंडिया किसान सभा बनी तो उस टाइम पे इंडियन नेशनल कांग्रेस के प्रेसिडेंट या अध्यक्ष कौन थे, तो वो थे जवाहरलाल नेहरू। सुभाष चंद्र बोस का काफी आपने सुना होगा, दो इन्होंने सेशन लगातार इन्होंने गांधी जी के विरोध के बावजूद ये जीते थे। ये जो इंडियन नेशनल कांग्रेस का प्रेसिडेंटशिप थी वो जीते थे। 1938 में हरिपुरा में बने थे ये, जो कि गुजरात में है, और उन्नीस सौ उनतीस में भी बने थे सुभाष चंद्र बोस, उन, सॉरी उन्नीस सौ उनतालीस में बने थे 1939 में, जो कि त्रिपुरी में है मध्य प्रदेश में। और फिर उन्होंने गांधी जी से इनका विवाद हो गया था तो इन्होंने रिजाइन भी कर दिया था और फॉरवर्ड ब्लॉक, ब्लॉक बना के अपना निकल लिए थे ये। उसको इनको फिर रिप्लेस किसने किया था? गांधी जी के, आ, मतलब गांधी जी ने बोला था राजेंद्र प्रसाद जी को। तो ये क्वेश्चन आ सकता है कि जब त्रिपुरी अधिवेशन में सुभाष चंद्र बोस ने रिजाइन कर दिया था तो उस टाइम पे इंडियन नेशनल कांग्रेस का अध्यक्ष किसको बनाया गया था? और ये क्वेश्चन आया भी हुआ है, ये क्वेश्चन ये बनाया गया था राजेंद्र प्रसाद जी को, तो आपको इनका नाम याद रखना है। 1773 में रेगुलेटिंग एक्ट पास हुआ था। ये देखिए नेहरू रिपोर्ट आई थी, मोतीलाल नेहरू की अध्यक्षता में एक कमेटी द्वारा तैयार किया गया था और इसका जो सब्जेक्ट था वो था भारत में संवैधानिक व्यवस्थाएं, कॉन्स्टिट्यूशनल अरेंजमेंट्स इंडिया, ऐसे करके था। तो ये मोतीलाल नेहरू रिपोर्ट 1928 में बनी थी और ये एग्जैक्टली बनाई किसने थी, जो कमेटी थी उसको हेड किया था पंडित मोतीलाल नेहरू, जवाहरलाल नेहरू के फादर। और ये इसलिए भी बनाया था कि लॉर्ड बिर्किनहेड था, वो सेक्रेटरी ऑफ स्टेट था इंडिया का, उसने बोला था कि आपने 1927 का साइमन कमीशन का रिजेक्ट कर दिया है, आप लोग आपस में तो आपकी यूनिटी है नहीं और एक ऐसा आप लोग कंसेंसस बना नहीं सकते हो, आपकी कुछ डिमांड होती है तो मुस्लिम लीग उसको अपोज कर देती है, मुस्लिम लीग की होती है तो आपका अपोज कर देते हो, तो आप लोग ऐसा कोई इंडिया में एक यूनाइटेड कंसेंसस बना के कोई ऐसी रिपोर्ट नहीं बना सकते हो कि उस हिसाब से फिर कॉन्स्टिट्यूशन बनाया जाए। और तो उसी लिए फिर नेहरू रिपोर्ट बनी थी और उसमें इन्होंने जो डिमांड किया था, मेन डिमांड थी कि एक डोमिनियन स्टेटस इंडिया के लिए इन्होंने डिमांड किया था। तीसरा गोलमेज हुआ था 1932 में। गोलमेज का मतलब होता है राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस। तीन राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस हुई अभी तक 1930 से लेके 1932 तक। इन सब के बारे में जो भी फैक्ट है वो मैं बताता हूँ आपको। पहली बात तो ये कि जो राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस थी, ये किसकी रिकमेंडेशन पे हुई थी? जिन्ना ने रिकमेंडेट किया, रिकमेंडेशन दी थी लॉर्ड इरविन को, वॉइस रहे थे, और जो दूसरे रैमसे मैकडोनल्ड जो उस टाइम के यूके के यानी कि ग्रेट ब्रिटेन के प्राइम मिनिस्टर थे। तो जो राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस हुई थी, ये क्वेश्चन पहले याद रख लिए कि जो राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस हुई थी उस टाइम पे यूके के पीएम कौन थे? रैमसे मैकडोनाल्ड। और इसमें क्या क्या डिमांड आई थी कि स्वराज की डिमांड थी, सेल्फ रूल की डिमांड थी और ये सब थी। तो कई सारे ब्रिटिश पॉलिटिशियंस को लगता था कि इंडिया को भी, जैसे साइमन कमीशन में बात बन नहीं पाई थी, तो इंडिया को डोमिनेंट स्टेटस की तरफ मूव करने के लिए कुछ ऐसी मीटिंग की जाए, वो लंदन में हुई थी। तीन राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस हुई थी और इससे रिलेटेड जितने फैक्ट हैं उसमें मैंने सब जगह से कलेक्ट करके यहाँ पे लिख दिए हैं। कोई भी अब इसमें फैक्ट आएगा आप इसमें बता दीजिएगा। पहली बात तो ये क्वेश्चन कई बार आ चुका है कि कौन ऐसे थे, कौन ऐसा बंदा था जिसने तीनों की तीनों राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस में या फिर गोल मेज सम्मेलन में भाग लिया, वो थे बी आर अंबेडकर, भीमराव अंबेडकर जी। फिर महात्मा गांधी जो कि इंडियन नेशनल कांग्रेस के रिप्रेजेंटेटिव थे, इन्होंने सिर्फ और सिर्फ सेकंड इंडियन नेशनल कांग्रेस का जो सॉरी सेकंड जो राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस हुआ था लंदन में 1931 में, उसमें इन्होंने पार्टिसिपेट किया था। वो भी जब गांधी इरविन का पैक्ट हो गया तो उसके बाद, और फिर फाइनली वहां पे जब उनको गांधी जी जो चाहते थे वो नहीं मिला, मतलब वहां पे उन लोगों ने एक कम्युनल अवार्ड दे दिया था, तो गांधी जी गुस्सा होकर वापस आ गए और फिर से अपना जो सीडीएम था, सिविल डिसोबीडिएंट मूवमेंट, वो चालू कर दिया था। तो गांधी जी ने केवल पार्टिसिपेट किया था सेकंड राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस में, और यानी कि इंडियन नेशनल कांग्रेस ने पार्टिसिपेट किया था सिर्फ सेकंड ये राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस में, गांधी जी उसके रिप्रेजेंटेटिव थे। पहली जो राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस है ये किसकी वॉइसरॉयशिप के दौरान हुई, मतलब उस टाइम वॉइसरॉय कौन था, वो थे लॉर्ड इरविन। ये आप याद रखिएगा, ये क्वेश्चन पूछा जा सकता है। जब सेकंड और थर्ड ये राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस हुई है उस टाइम पे जो इंडिया का वॉइसरॉय था वो थे लॉर्ड वेलिंगटन, वेलिंगटन है शायद ये। फिर Catherine Mayo, Aldous Huxley, Charles Charles Andrews और विलियम डिग्बी ने ब्रिटिश शासन के दौरान भारत की हालात पर टिप्पणी लिखी। ये कुछ आप फैक्ट याद रख लीजिए। रामजोई रामोसी विद्रोह हुआ था महाराष्ट्र में, वेस्टर्न घाट में हुआ था, और इसकी लीडरशिप किसने की थी? वासुदेव बलवंत फड़के ने।
तो जो भी हार्डशिप वहाँ पे थी पीजेंट्स को हो रही थी, डेक्कन का फेमाइन आ गया था अठारह सौ छिहत्तर में, सत्तर में, और वहाँ पे जो भी ब्रिटिशर्स थे उन्होंने टैक्स अपने नहीं घटाए थे और जो भी लैंड रेवेन्यू करते थे वो भी लगातार लिए जा रहे थे, तो उसी लिए हुआ था ये। तो रामोसी विद्रोह अगर आपसे पूछा जाएगा ये कहाँ पे हुआ था, ये महाराष्ट्र में होता है, 1879 में हुआ था ये। और दूसरी बात ये कि इसको लीड किसने किया था, वासुदेव बलवंत फड़के ने। बघेरा विद्रोह हुआ था गुजरात के बड़ौदा में। न्यू लैम्प फॉर ओल्ड ये सीरीज थी और इसको स्टार्ट किया था औरबिंदो घोष जी ने। स्थायी बंदोबस्त यानी कि परमानेंट सेटलमेंट ये लॉर्ड कॉर्नवॉलिस के टाइम पे हुआ था। डायरेक्ट जमींदारों से इन्होंने डील कर ली थी कि आप कुछ परसेंट लेके और बाकी हमको दोगे, उस हिसाब से ये ये पूरा जितना भी सेटलमेंट्स है, जैसे परमानेंट सेटलमेंट है, एक फिर था महलवारी सेटलमेंट, फिर एक रैयतवारी सेटलमेंट, वो हम एक वीडियो में अलग बना के डिस्कस करेंगे, उसमें पूरा आपको डिटेल में बताऊंगा। फिर असहयोग आंदोलन यानी कि नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट की अगर आपसे एग्जैक्ट डेट पूछी जाएगी तो वो क्या है, एक अगस्त 1920 है ये। एक अगस्त 1920 को असहयोग आंदोलन स्टार्ट हुआ था। मद्रास महाजन सभा की स्थापना अठारह सौ चौरासी में हुई थी। देखिए इंडियन नेशनल कांग्रेस बनने से पहले कई सारे ये सभाएं, कई सारी काउंसिल्स और ये सब बन चुकी थी। फाइनली वो सब, वो मतलब उस टाइम पे ये था कि रीजनल लेवल पे बन रही थी, किसी स्टेट में बन गई, किसी छोटे सिटी में बन गई, ऐसे ऐसे बन रही थी। ओवरऑल अगर आप ऑल इंडिया की बात करेंगे तो इंडियन नेशनल कांग्रेस, फिर सब जितनी भी ऐसी छोटी छोटी इंडिया में ऑर्गेनाइजेशन थी, सबका कल्मिनेशन कहाँ पे हुआ था, इंडियन नेशनल कांग्रेस में। मॉन्टेग्यू चेम्सफोर्ड की रिपोर्ट से फिर ये इंडियन ये जो एक्ट लाया गया था 1999 में। लाला लाज लाजपत राय को शेर पंजाब के नाम से भी जाना जाता है। बाल गंगाधर तिलक ने कहा था कि स्वराज मेरा जन्मसिद्ध अधिकार और उसे मैं लेकर रहूंगा। तिलक के बारे में अभी हम कई सारे फैक्ट देखेंगे बाल गंगाधर तिलक जी के बारे में। 15 अगस्त 1906 में नेशनल काउंसिल ऑफ एजुकेशन की स्थापना हुई थी, तो ये आप याद रखिएगा। नेशनल काउंसिल ऑफ एजुकेशन की फाउंडेशन कब हुई थी, 15 अगस्त 1906 में। राजा राम मोहन राय को भारतीय पुनर्जागरण आंदोलन का पिता कहा जाता है, यानी कि the father of Indian renaissance. तो ये क्वेश्चन आ सकता है कि who is known as the father of Indian renaissance, so answer would be Raja Ram Mohan Roy. Founder थे ये ब्रह्मो समाज के, और इनका जो मोस्ट पॉपुलर जनरल था उस टाइम पे संवाद कौमुदी था। 1817 में फिर इन्होंने डेविड हेयर के साथ कोलैबोरेट करके हिंदू कॉलेज एट ये कलकत्ता, ये हिंदू कॉलेज सेटअप किया था कोलकाता में, और फाइनली एक पर्शियन न्यूज़पेपर भी स्टार्ट किया था, मिरत उल अकबर।
तो ये आप याद रखिएगा। राजा राम मोहन, ये जो मिरातुल अखबार है, ये अखबार ये किसने स्टार्ट किया था? राजा राम मोहन रॉय जी ने। ये इनको बोलते हैं फादर ऑफ इंडियन रिनेसां, और ये फाउंडर थे ब्रह्मो समाज के, और इन्होंने ही पॉपुलर जर्नल यानी कि संवाद कौमुदी को स्टार्ट किया था। और ये जो राजा राम मोहन रॉय हैं, इन्होंने कोलकाता में हिंदू कॉलेज को सेटअप किया था। देखिए ये जितने भी क्वेश्चन आ चुके हैं अभी तक की स्टेट pcs और ssc और इधर उधर के एग्जामों में जितने भी, वो सबके फैक्ट एक जगह मैंने लाके आपको बता दिए हैं। इत-, इसको आप देख लीजिएगा। तो कई जो भी आपका एग्जाम होने वाला है, इसका रिवीजन टाइप का है ये सब कॉन्सेप्ट इसमें थोड़ा थोड़ा मैंने बता दिया है कि आपको सब कुछ याद रहे। तीसरा गोलमेज अभी मैंने बताया आपको, पहला जो आरटीसी हुआ था वो लॉर्ड इरविन के टाइम पे हुआ था 1930 में, और फिर ये फाइनली सेकंड और थर्ड हुआ था लॉर्ड विलिंगडन के टाइम पे 1932 में। फिर ये आत्मा, ये जो प्रार्थना सब, सब ये समाज था, प्रार्थना समाज, इसके अगर फाउंडर पूछा जाएगा तो ये आत्माराम पांडुरंग थे। आ-, प्रार्थना समाज एक्चुअली क्या था, ये एक सोशियो रिलीजियस रिफॉर्म का मूवमेंट था। ये बॉम्बे में आया था सबसे पहले, मतलब बॉम्बे में स्टार्ट हुआ था प्रार्थना समाज नाम से। अलग-अलग जगह पे अलग-अलग नाम थे ऐसे सोशियो रिलीजियस मूवमेंट्स के। तो अगर जो बॉम्बे का रिलीजियस सोशियो रिलीजियस मूवमेंट है तो वो है प्रार्थना समा, प्रार्थना समाज, और इसको जो इसके फाउंडर थे आत्माराम पांडुरंग, और इन्होंने केशव चंद्र सेन की सहायता से अठारह सौ सड़सठ यानी कि 1867 में प्रार्थना समाज की स्थापना की। और एम क्या था कि जितने भी लोग हैं वो अलग-अलग गॉड में बिलीव करते हैं, अलग-अलग देवताओं की पूजा करते हैं, तो उनका एम ये था प्रार्थना समाज का कि जो लोग हैं उनको ये बिलीव कराया जाए कि सिर्फ एक गॉड होता है और they should worship only one god. और इसको जो प्रार्थना सभा या प्रार्थना समाज थी उसको फाइनली पॉपुलराइज किसने किया था, महादेव गोविंद रानाडे ने जब इसको ज्वाइन किया तब ये काफी फेमस हो गया था प्रार्थना सभा। फिर भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के प्रथम अधिवेशन यानी कि फर्स्ट सेशन मैंने बताया आपको बॉम्बे में हुआ था, डब्ल्यू सी बनर्जी उसके अध्यक्ष थे, 72 उसमें प्रतिनिधि आए थे। सी राजगोपालाचारी एक्चुअली ये देखिए, अगर आपको ये पूछा जाएगा कि, अ, इंडिपेंडेंस से पहले last governor general of India कौन थे, तो वो थे लॉर्ड माउंटबेटन। लेकिन ये पूछा जाएगा कि इंडिपेंडेंट इंडिया के पहले गवर्नर जनरल, और दूसरी बात कि इंडिया के फर्स्ट और लास्ट गवर्नर जनरल वो थे सी राजगोपालाचारी।
इनका नाम आप याद रखिएगा। वीडी सावरकर ने 1904 में महाराष्ट्र में अभिनव भारत नामक संस्था की स्थापना की थी। अभिनव भारत सोसाइटी बोलते थे उसको उस टाइम पे। आजकल ये अभिनव भारत नाम से एक राइट विंग का हिंदुओं का ऑर्गेनाइजेशन है, Hindu organisation, right wing Hindu organisation है। अभिनव भारत सोसाइटी यानी कि या फिर इसको बोलते थे यंग इंडिया सोसाइटी, ये एक सीक्रेट सोसाइटी थी और इसके फाउंडर थे विनायक दामोदर सावरकर यानी कि वीडी सावरकर और दूसरे उनके भाई गणेश दामोदर सावरकर। इन दोनों ने मिलकर 1903 के एंड में 1904 में स्टार्ट की थी ये महाराष्ट्र में अभिनव भारत नाम की संस्था। और इनिशियली ये नासिक में देखिए स्टार्ट हुई थी, मित्र मेला एज एज ए मित्र मेला स्टार्ट हुई थी। और उस टाइम पे जो ये सावरकर थे ये एक स्टूडेंट थे फर्गुसन कॉलेज एट पुणे में। ये जो सोसाइटी थी इसने फिर कई सारे और भी रिवोल्यूशनरी को अट्रैक्ट किया और कई सारे पॉलिटिकल एक्टिविस्ट भी इससे जुड़े और इसकी ब्रांचेस पूरे इंडिया में धीरे धीरे फैली और इवन ये लंदन तक में एक्सटेंड हो गई थी ये जो अभिनव भारत सोसाइटी है, जब ये वहाँ पे गए थे, लॉ पढ़ने गए थे। उसके बाद फिर इन्होंने कुछ एसेसिनेशंस किए थे ब्रिटिश ऑफिसर्स के और इसके बाद सावरकर ब्रदर्स को फाइनली ये जेल में भेज दिया गया था और फाइनली इस सोसाइटी को भी डिसबैंड कर दिया गया था उन्नीस सौ बावन में। देखिए अभिनव भारत आजकल है, ये अभिनव भारत सोसाइटी इसकी पहले की ब्रांच थी और वो अब उसका नाम हो गया अभिनव भारत। और ये अभिनव, ये आप नाम जरूर याद रखिएगा, अभिनव भारत सोसाइटी को किसने स्टार्ट किया था? विनायक दामोदर सावरकर ने 1904 में, और वो नासिक में, महाराष्ट्र में। चितरंजन दास और मोतीलाल नेहरू ने स्वराज दल की स्थापना की थी। मैं बता चुका हूं आपको, स्वराज पार्टी उन्नीस सौ जब बाईस में, देखिए 12 फरवरी 1922 में गांधी जी ने नॉन कॉपरेशन मूवमेंट खत्म कर दिया था कि अब ये, अभी ये मूवमेंट हम लोग कंटिन्यू नहीं करेंगे, इंडिया के लोग इसके लिए तैयार नहीं। तो उसके बाद जो कांग्रेस थी वो दो भागों में बट गई थी, दो इस, दो उसमें ग्रुप में बट गई थी, एक था प्रो चेंजर, एक था नो, ये नो चेंजर। प्रो चेंजर वाले चाहते थे कि चेंज होना चाहिए और एक नया दल इन्होंने बना लिया था स्वराज दल, और इसमें सी आर दास और चित्र ये मोतीलाल नेहरू जी थे। और दूसरे थे नो चेंजर, जो चाहते थे कि नहीं गांधी जी ने बोला है कि हम चेंज नहीं करेंगे और जो गांधी जी ने बोल दिया वही ठीक है, तो वो नहीं चाहते थे कोई पार्टी वार्टी आए। तो ये लोग जो थे नो चेंजर वाले, वो स्वराज वालों की इसीलिए क्रिटिसिज्म भी कर रहे थे। स्वराज पार्टी के बारे में कोई जानना चाहिए, ये स्टेब्लिश हुई थी एज ए कांग्रेस खिलाफत स्वराज पार्टी, और ये जनवरी 1923 में फाइनली बनी थी जब गया का सेशन हुआ था, 1922 में हुआ था गया का सेशन। तो ये आप या, स्टार्ट याद रखिएगा, एक बार मैं और बता चुका हूँ, इंडियन नेशनल कांग्रेस का गया का सेशन हुआ था दिसंबर में 1922 में, उसके परिणाम स्वरूप फिर बनी थी फाइनली स्वराज पार्टी 1923 में, 1 जनवरी 1923 को बनी थी।
और इसका जो ये यही था कि ये स्वराज सेल्फ गवर्नमेंट के लिए लड़ेंगे, पॉलिटिकल फ्रीडम के लिए लड़ेंगे, अंदर जाके काउंसिल के अंदर जाके वहां से लड़ेंगे। मेन लीडर इसके मोतीलाल नेहरू और सी आर दास थे। और इन्होंने यही देखिए यही था, पहले गांधी जी अलाउ नहीं कर रहे थे, फिर देखा है उनको कि एक बार उन्होंने फिर अलाउ किया और उन्होंने परफॉर्म भी अच्छा किया था स्वराज पार्टी ने। सेंट्रल लेजिस्लेटिव असेंबली और प्रोविंशियल लेजिस्लेटिव असेंबली के 1923 के इलेक्शन में काफी अच्छा परफॉर्म किया था, काफी अच्छा रिजल्ट दिया था स्वराज पार्टी ने। फिर अगर आप देखेंगे थियोसॉफिकल इस सोसाइटी की स्थापना किसने की थी और कहाँ पे हुई थी, सबसे पहले तो ये है कि थियोसॉफिकल जो सोसाइटी थी वो न्यूयॉर्क सिटी यूएस में स्टार्ट हुई थी 17 नवंबर 1875 को, यहाँ से स्टार्ट हुई थी यूएस से। और इसको किसने किसने स्टार्ट किया था, एचपी ब्लावेट्स्की और मैडम एचपी ब्लावेट्स्की और फिर कर्नल एच एस ओलकोट, इन दोनों का नाम आप याद रखिएगा। फिर और तीसरे हैं विलियम कुआन जज। ओलकोट जो थे ये हेनरी स्टील ओलकोट, ये थियोसॉफिकल सोसाइटी जो यूएस में स्टार्ट हुई थी 1875 में न्यूयॉर्क सिटी में, उसके पहले प्रेसिडेंट थे ये। और ये प्रेसिडेंट अपने जब तक इनकी डेथ नहीं हुई 1907 तक रहे। फिर उसके बाद ये थियोसॉफिकल सोसाइटी थी इसकी ये इंडिया में मूव कर गई थी और इसने अपना इंटरनेशनल हेडक्वार्टर बनाया था थियोसॉफिकल सोसाइटी का अडियार में, जो कि मद्रास में, चेन्नई में। और फिर उसके बाद इसको एनी बेसेंट ने कंटिन्यू किया, एनी बेसेंट ने इस पे काफी काम किया था। गीता रहस्य एक गांधी सॉरी बाल गंगाधर तिलक ने एक पुस्तक लिखी थी, उसका नाम था गीता रहस्य। तिलक यानी कि बाल गंगाधर तिलक जी से रिलेटेड कुछ फैक्ट देख लेते हैं। ब्रिटिश जो अथॉरिटीज थी उनको बोलती थी तिलक जी को father of the Indian unrest. ये क्वेश्चन आ चुका है कई बार। इनको लोकमान्य बोला जाता था क्योंकि जो तिलक जी थे वो लोकमान्य का मतलब होता है कि एक्सेप्टेड बाय द पीपल, लोगों के द्वारा ये एक्सेप्टेड थे, लोग इनके विचारधारा को मानते थे और इनको एज अ लीडर देखते थे। बाल गंगाधर तिलक ने फिर ये डेक्कन एजुकेशन सोसाइटी को ऑर्गेनाइज किया था, इसको स्टार्ट किया था। तिलक ने फिर मैथमेटिक्स भी पढ़ाया था फर्गुसन कॉलेज जो कि पुणे में है। और तिलक ये अठारह सौ इक्यानवे में एक बिल आ रहा था, एज ऑफ कंसेंट बिल, उसमें लड़कियों की एज बढ़ा के 10 से 12 कर दी जा रही थी, लेकिन तिलक उसके खिलाफ थे। मतलब तिलक उस समय रिफॉर्म के उस इस वाले बिल के खिलाफ थे। अठारह सौ इक्यानवे में एज ऑफ कंसेंट जो बिल आया था, ये क्वेश्चन आ चुका है कई बार। ऑल्दो अगर आप देखें तो पर्सनली वो ये मतलब इसके बाल विवाह के विरोध में थे, लेकिन इस बिल के खिलाफ थे क्योंकि ये इसको as a interference with Hinduism, जो हिंदुइज्म की फिलोसफी होती है उनमें इंटरफेरेंस के लिए वो देख रहे थे, इसीलिए इस बिल के खिलाफ थे।
तिलक ने फिर ये ब्यूबोनिक प्लेग फैल गया था मुंबई और पुणे में, उसमें उसकी वजह से कई सारी डेथ हो गई थी। तो उसको अपने, देखिए तिलक के दो मेन पेपर थे, उन दोनों का नाम आप याद रख लीजिए। पहला था केसरी और ये मराठा लैंग्वेज में था, महाराष्ट्र की लैंग्वेज, मराठी लैंग्वेज में था। और दूसरा जो इनका ये जर्नल था वो था मराठा, और ये लिखते लिखते थे इंग्लिश लैंग्वेज में। तो के था यानी कि केसरी इनका था मराठी लैंग्वेज में, और जो मराठा था वो था इंग्लिश लैंग्वेज में। ये दोनों बाल गंगाधर तिलक के बहुत पॉपुलर जर्नल थे। तो इस, इसी में फिर इन्होंने ये ब्रिटिशर्स को क्रिटिसाइज किया और ब्यूबोनिक प्लेग के लिए जो भी डेथ हुई है उसमें फिर ये कई सारा इन्होंने ये हिंदू स्क्रिप्चर भगवत गीता में लिखे कई सारे ये जो भी श्लोक थे उनको इंसाइट किया और उससे कुछ लोग भड़के और उसके बाद फिर ये 22 जनवरी उन्नीस अठारह सौ सत्तानवे को commissioner R A N D Rand और जो दूसरे ब्रिटिश ऑफिसर थे लेफ्टिनेंट अरेस्ट, इनको चापेकर ब्रदर्स ने मार दिया था। Shot and killed by Chapekar brothers, Tilak ji के आर्टिकल से भड़क के। और फिर उसके बाद इसीलिए तिलक को इंसाइटमेंट टू मर्डर के लिए 18 मंथ का प्रिजनमेंट इम्प्रिजनमेंट दे दिया गया। लेकिन ब्रिटिशर्स जानते नहीं थे कि तिलक जी बहुत मजबूत हैं। और उसके बाद आपको ये भी कर सकता है कमेंट कि तिलक जी तो ऐसे बोल रहे हैं जैसे मेरे बड़े भैया हैं, ऐसा नहीं है, वो सबको रिस्पेक्ट देनी होती है, तो मैं उनको इसलिए बोल रहा हूँ। कई सारे कमेंट मैं पढ़ता रहता हूँ क्योंकि अपने, और अगर मैं कभी गलती से कुछ बोल देता हूँ किसी भी लीडर को, मैं फ्लो में रहता हूँ क्योंकि टॉपिक के, और मुझे इतना ध्यान नहीं रहता, लेकिन फिर सब्सक्राइबर मुझे याद दिला देते हैं कि आपको जी या फिर ऐसे कुछ संबोधित करके बोलना चाहिए। तो बाल गंगाधर तिलक की बात कर रहे थे हम लोग। फिर इन्होंने देखिए 30 अप्रैल 1908 में दो बंगाली यूथ थे, प्रफुल्ल चाकी और खुदीराम बोस, इन्होंने ये मुजफ्फरनगर, मुजफ्फरपुर पे ये वहां के मजिस्ट्रेट पे बॉम्ब फेंका, डगलस किंगफोर्ड पे, लेकिन वो तो बच गया और उसके साथ जो दो औरतें थी वो मर गई थी। उसके बाद फिर ये मतलब ये आप याद रखिएगा, मुजफ्फरपुर में ये क्वेश्चन पूछा जाता है कि जो बॉम्ब फेंका था ये मजिस्ट्रेट डगलस किंगफोर्ड ने, किसने फेंका था? प्रफुल्ल चाकी और खुदीराम बोस ने। तो तिलक ने फिर अपने जो केसरी जो इनका पेपर था मराठी भाषा में, उसमें फिर से जो ये रिवोल्यूशनरी थे प्रफुल्ल चाकी और खुदीराम बोस, इनको डिफेंड किया था। और फिर इनको इसलिए ब्रिटिश ने फिर से भेज, जेल भेज दिया था छह साल के लिए और सेडिशन का चार्ज लगा दिया था। हेल्थ काफी बिगड़ गई थी इसलिए छह साल बाद छोड़ा गया था, वरना सेडिशन का चार्ज लगा दिया था। तो तिलक ने फिर ये पहली ये होम रूल लीग जो आपने सुना होगा कि इंडियन होम रूल लीग थी, तो सबसे पहले देखिए तिलक उससे जो होम रूल लीग है उससे दो लोग एसोसिएटेड हैं, एक है बाल गंगाधर तिलक और दूसरी है अनी बेसेंट। तो तिलक ने सबसे पहली ये, ये लीग बनाई थी सिटी ऑफ पुणे में, पुणे में बनाई थी अप्रैल 1916 में। उसके बाद india में देखिए तिलक भी एक्टिव थे जब वापस आ गए थे और एनी बेसेंट थी, तो सबसे पहले तिलक ने बनाई अप्रैल में 1916 में पुणे में, और उसके बाद एनी बेसेंट ने सेकंड ये होम रूल लीग बनाई थी अद्यार मद्रास में सितंबर 1916 में। ये भी आप याद रखिएगा कि पहली होम रूल लीग किसने बनाई, वो बनाई थी तिलक ने अप्रैल में, और दूसरी किसने बनाई फिर एनी बेसेंट ने 1916 सितंबर में मद्रास में। तो लीग का देखिए नेशनल हेडक्वार्टर तो दिल्ली में ही रहा था, लेकिन जो मेन एक्टिविटीज थी वो बॉम्बे में भी थी, कोलकाता में भी थी, मद्रास में भी हो रही थी। तिलक ने मतलब जो होम रूल लीग है वो महाराष्ट्र, देखिए तिलक कहाँ कहाँ एसोसिएटेड थे, एसोसिएटेड थे ये होम रूल लीग से, महाराष्ट्र, सेंट्रल प्रोविंसेस और कर्नाटका और बेरार, ये चार रीजन में तिलक एसोसिएटेड थे। और बाकी जो एनी बेसेंट की होम रूल लीग थी वो बाकी पूरे india में, रेस्ट पार्ट ऑफ india में। ये आपको याद रखना है, ये क्वेश्चन आ सकता है। महाराष्ट्र में सेंट्रल प्रोविंस और कर्नाटक और बेरार रीजन में तिलक की होम रूल मूवमेंट का एक्टिव, ये लोग एक्टिव थे, और उसके अलावा बाकी जो रेस्ट पार्ट ऑफ india थे उसमें एनी बेसेंट था। अठारह सौ सत्तावन में जो विद्रोह हुआ था उसमें कुंवर सिंह जगदीश कुमार, जगदीशपुर के थे, इन्होंने उसका वो किया था, लीडरशिप की थी। एक नवंबर अठारह सौ अट्ठावन को जब अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के बाद फिर महारानी विक्टोरिया ने फिर ये ब्रिटिश रूल को यहाँ पे ये प्रोक्लेम कर दिया था और ईस्ट इंडिया कंपनी को मतलब ब्रिटिश रूल हो रहेगा तब से। बारह अगस्त सत्रह सौ पैंसठ को सम्राट शाह आलम द्वितीय ने ईस्ट इंडिया कंपनी को बंगाल, बिहार व उड़ीसा की प्रधानी, ये दीवानी प्रदान की थी। कुंवर सिंह ने जगदीशपुर में ये अठारह सौ सत्तावन में बता चुका हूँ आपको। अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के बाद फिर ब्रिटिश सरकार ने जो सिपाही थे अपने वो गोरखा, सिख और पंजाबी उत्तर प्रांत से किए थे। लखनऊ में जो अठारह सौ सत्तावन का लीडरशिप थी वो बेगम हजरत महल के पास थी। नारी आंदोलन भारत में जो चालू हुआ है वो ज्योतिबा फुले की प्रेरणा से आगे बढ़ा है। ज्योतिबा फुले, फुले के बारे में कुछ फैक्ट देख लेते हैं। ज्योतिबा फुले ने अठारह सौ तिहत्तर में सितंबर में सत्य शोधक समाज की स्थापना की थी। ये क्वेश्चन आ चुका है कई बार कि सत्य शोधक समाज यानी कि society of seekers of truth, जो लोग सच जानना चाहते हैं उनके समाज की स्थापना किसने की थी? ज्योतिबा फुले ने की थी। और इन्होंने ही india का सबसे पहला स्कूल खोला था गर्ल्स के लिए 1848 में। और ये फिर कई बार ये लड़ते रहते थे इक्वल राइट्स के लिए, पेजेंट्स के लिए और जो लोअर कास्ट के डिप्रेस्ड पीपल है उनके लिए। जेपी नारायण ने बिहार सोशलिस्ट पार्टी की स्थापना की। फिर ट्रेड यूनियन जो आंदोलन के क्रांतिकारी थे, क्रांतिकारी चरण था 1926 से 29। लॉर्ड डलहौजी के टाइम पे सबसे पहले india में Railway आई थी। और लॉर्ड डलहौजी को ये भी बोलते हैं, इनका नाम है लॉर्ड रैमसे। उत्तराखंड PCS के एग्जाम में भी आया था क्वेश्चन।
Lord Dalhousie is also known as Lord Ramsay. Lord Dalhousie थे जिन्होंने डॉक्ट्रिन ऑफ लैप्स इंट्रोड्यूस की थी इंडिया में। उसके अलावा civil services के रिफॉर्म से रिलेटेड भी कई सारे रिफॉर्म्स किए थे इन्होंने, लॉर्ड डलहौजी ने। डॉक्ट्रिन ऑफ लैप्स क्या होती थी कि अगर आपके कोई आपका सगा वारिस नहीं है तो आपकी जो सत्ता है वो ब्रिटिश के अंडर में आ जाएगी। ये होती थी डॉक्ट्रिन ऑफ लैप्स। क्योंकि उस टाइम पे जो राजा महाराजा थे अगर उनके खुद के कोई बच्चे नहीं होते थे तो वो किसी को अडॉप्ट कर लेते थे और फाइनली जनरेशन टू जनरेशन ऐसे चलती रहती थी। लेकिन डॉक्ट्रिन ऑफ लैप्स ने वो खत्म कर दी थी। ऐसी कई सारी पॉलिसी थी ब्रिटिशर्स की, जैसे कि सब्सिडरी अलायंस थी। सब्सिडरी अलायंस याद आया कि सब्सिडरी अलायंस किसने की थी, आप इसको कमेंट करके बताइएगा। सब्सिडरी अलायंस पॉलिसी किस गवर्नर जनरल या वायसराय ने इंट्रोड्यूस की थी इंडिया में। बिरसा मुंडा का जो कार्य, ये रांची था, ये बिरसा मुंडा का कार्यक्षेत्र। 1921 में मोपला विद्रोह हुआ था केरल में, ये आपको बता चुके हैं पहले भी। इंडियन जो ये भारत का ट्रेड यूनियन कांग्रेस है उसके प्रथम अध्यक्ष थे लाला लाजपत राय। तो ये जो इंडियन ट्रेड यूनियन कांग्रेस है ये 31 अक्टूबर 1920 में स्टार्ट हुआ था। बॉम्बे में इसकी स्थापना हुई थी भारत ट्रेड यूनियन कांग्रेस की, और इसको स्टार्ट किसने किया था? लाला लाजपत राय, जोसेफ बप्टिस्ता और एन एम जोशी, इन तीनों का नाम आप याद रखिएगा। एआईटीसी है ये, ऑल इंडिया ट्रेड कांग्रेस है, वही है ये all India trade union Congress, यानी कि AITUC, AITUC, All India Trade Union Congress. इसकी स्थापना 1920 में हुई थी बॉम्बे में, लाला लाजपत लाला लाजपत राय जी ने की थी। ये आप स्टार्ट याद रखिएगा इसको। फिर अखिल भारतीय किसान महासभा सर, सबसे पहली बार लखनऊ में, तो ये मैं बता चुका हूँ आपको। ऑल इंडिया किसान सभा सबसे पहली बार हुई थी लखनऊ सेशन में, जब इंडियन नेशनल कांग्रेस की अध्यक्षता किसने की थी? जवाहरलाल नेहरू ने। और उस समय इनको जो ए आई के एस हुआ था, यानी कि ऑल इंडिया किसान सभा, उसमें सहजानंद सरस्वती को सबसे पहला इसका प्रेसिडेंट माना गया था। और वैसे अगर आप देखें किसान सभा के मूवमेंट जितने भी हुए थे बिहार में, वो under the leadership of Sahajanand Saraswati हुआ के ही हुए थे और उन्नीस सौ उनतीस से वो एक्टिव थे। फिर बंगाल जो पार्टीशन हुआ था 1911 में उसको रद्द कर दिया गया था। शिक्षा शिक्षा में सुधार के लिए फिर सैडलर एक कमेटी बनाई गई थी, सैडलर यूनिवर्सिटी आयोग बनाया गया था 1907 में। इंडियन एसोसिएशन ऑफ कोलकाता जो थी वो भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस में सबसे पहले, उससे पूर्व सबसे मेन मतलब इंस्टीट्यूशन था। मेन कई सारे मैंने बताया था आपको कांग्रेस से पहले कई सारे लीग्स बनी थी, सभाएं बनी थी, उनमें से इंडियन एसोसिएशन ऑफ कोलकाता काफी इंपॉर्टेंट थी।
सैफुद्दीन किचलू और सत्यपाल इन दोनों को बंदी बना लिया गया था, इसीलिए फिर इन्हीं के लिए एक पीसफुल प्रोटेस्ट कर रहे थे वहाँ पे अमृतसर नाम की जगह में। जो भी वहाँ के लोग थे। तेरह अप्रैल 1919 को बैसाखी का दिन था उस दिन। और फिर ये ये दोनों का नाम आप याद रखिएगा, डॉक्टर सैफुद्दीन किचलू सैफुद्दीन किचलू और डॉक्टर सत्यपाल, इन दोनों को बंदी बना लिया गया था। तेरह अप्रैल को फिर हुआ था जलियांवाला बाग हत्याकांड। मरे तो हज़ारों लोग थे, लेकिन ऑफिशियली साढ़े तीन सौ के करीब लोग दिखाए गए थे। और ये जनरल डायर था, उसने एक कर्नल था, एक रेजी, ये रेजिनाल्ड डायर, इसने ऑर्डर दिया था कि जो भी वहाँ पे जो ये अमृतसर का पार्क था, ये जलियांवाला बाग था, ये उस सब तरफ़ से बंद करके और एक एंट्री पे आके इसने बहुत सारी मतलब लगातार बोल दिया था अपने सिपाही को खड़ा करके गोली से मार दो सबको। कुछ लोग उस कुएँ, वहाँ पे कुआँ था, उसमें कूद गए थे जान बचाने के लिए। मतलब ऐसे लोग बोलते हैं कि तीन, साढ़े तीन हज़ार लोग मरे थे, लेकिन इन लोगों ने जो ब्रिटिशर्स ने ऑफिशियल डेटा बहुत कम दिया था, साढ़े तीन सौ के लगभग। उसके बाद फिर एक उसी टाइम पे जो वहाँ का गवर्नर था, उसका नाम भी डायर था कुछ, और उधम सिंह का नाम आपने सुना होगा, तो उधम सिंह गए थे यूके में जाके, इनको नहीं मारा था उन्होंने, जिसके ऑर्डर पे दिया गया था। उस टाइम जो गवर्नर था यहाँ का, उसको मार के आ गए थे। पॉलिटिकल जो भी रिफॉर्म्स होते हैं, उनको सब लेकर विरोध करने वाले पहले भारतीय बाल गंगाधर तिलक थे। 1908 ईस्वी में मुजफ्फरपुर में किंग्सफोर्ड की हत्या का प्रयास किया गया था, अभी मैंने बता दिया। चाकी ब्रदर्स, प्रफुल्ला चाकी और एक और थे। मुजफ्फरपुर का नाम आया था तो देखिए मुजफ्फरपुर के बारे में एक फैक्ट है कि मुजफ्फरपुर को लीची का गढ़ बोलते हैं और इंडिया में सबसे ज़्यादा लीची का प्रोडक्शन यहाँ पे होता है। वैसे भी बिहार लीची के प्रोडक्शन में नंबर वन पे है। लीची के प्रोडक्शन से रिलेटेड ये अभी एक न्यूज़ आ रही थी कि कुछ लोगों की, कुछ बच्चों की एक्चुअली वो लोग शाम को ज़्यादा लीची खा लेते थे और इवनिंग का डिनर स्किप कर देते थे तो उनकी डेथ होने लगी थी। कुछ अभी न्यूज़ आ रही थी द हिंदू में और कई सारे पेपर में रिसर्च में ऐसा पाया गया कि लीची खाना चाहिए लेकिन लीची खा के आपको इवनिंग का डिनर नहीं स्किप करना चाहिए क्योंकि उससे फिर उसमें ग्लूकोज जो बनता है बच्चों में वो कम बनने लगता है, उसकी वजह से फिर चोक हो जाता है और डेथ भी हो जाती है। चंपारण जो नील, ये मैंने बता दिया है आपको। गांधी जी ने भारत में सबसे पहला सत्याग्रह वही किया था। अभी मैंने बताया गांधी जी ने इंडिया में आते ही केक खाया था, चंपारण, अहमदाबाद और ये खेड़ा। रॉलेट एक्ट 1919 में पास हुआ था। गांधी जी ने नॉन कॉपरेशन मूवमेंट 1922 1920 1 अगस्त 1920 से चालू किया। उसी दिन बाल गंगाधर तिलक की डेथ हो गई थी। भारत में प्रथम विधि विश्वविद्यालय की स्थापना अगस्त अठारह में बेंगलुरु में की गई थी।
ये एक संथल रिवोल्ट हुआ था, उसके बारे में इंफॉर्मेशन दी है, यहाँ पे हेडिंग डालना मैं भूल गया। संथल रिवोल्ट जो हुआ था 1855 में हुआ था, और इसमें संथल जो वहाँ के थे ये झारखंड के, उन्होंने अंग्रेज कमांडर मेजर बारो को हरा दिया था। और वो जो ये संथल रिवोल्ट था, ये दोनों ब्रिटिश जो कॉलोनियल अथॉरिटी थी उनके भी खिलाफ था, और जो अपर कास्ट के जमींदार थे उनके भी खिलाफ था। दोनों मिलकर एक्सप्लॉइट कर रहे थे वहाँ के संथलों को। 30 जून को स्टार्ट हुआ था 1855 को, और फिर फाइनली 10 नवंबर को वहाँ पे मार्शल लॉ लगा दिया गया था। तो संथल रिवोल्ट कहाँ पे हुआ था, पहली बात याद रखिएगा, ये झारखंड में हुआ था। And it was against both the British colonial authority and the upper caste zamindari system. और इसके लीडर कौन कौन थे? सिद्धू और कानू, इन दोनों का नाम तो आपने सुना ही होगा, सिद्धू और कानू, चांद और भैरव, ये भी लिखा हुआ है विकिपीडिया पे। अठारह सौ सत्तावन का जो इमीडिएट जो रीजन था वो यही था कि 1856 में जो ये एक इनफील्ड राइफल इन्होंने इंट्रोड्यूस की थी, और उसमें ऐसा बोलते थे कि काऊ का और पिग का दोनों का फैट था, और काऊ का जो फैट होता है वो हिंदू के लिए मतलब काफी हिंदू लोग नहीं खा सकते हैं, पाप होता है, और जो पिग है वो मुसलमानों के लिए पाप होता है। तो उसी लिए फिर दोनों जो भी हैं वो भड़क गए थे उस टाइम पे। 10 मई से ही स्टार्ट हो गया था। अठारह सौ सत्तावन पे काफी सारे फैक्ट हैं, उसके लिए एक वीडियो बनाऊंगा, उसमें पूरा उसमें डिस्कशन करेंगे। कई सारे रीजन भी थे इसके, कई सारे लीडर्स भी थे। बिरसा मुंडा ने ये जो क्रांति की थी, मुंडा क्रांति, वो एक साल के लिए की थी, बहुत कम उम्र में इनको मार दिया गया था। राजा राममोहन राय के बारे में आपको बता चुका हूँ, 1828 में ब्रह्म समाज की स्थापना की थी। सत्यार्थ प्रकाश की रचना की थी स्वामी दयानंद सरस्वती ने। स्वामी दयानंद सरस्वती के बारे में कुछ फैक्ट जान लेते हैं। इनका ओरिजिनल नेम क्या था? मूल शंकर तिवारी। स्वामी दयानंद सरस्वती का ओरिजिनल नाम था मूल शंकर तिवारी। ये 1824 में गुजरात में इनका जन्म हुआ था, और फाइनली ये यही वो थे जिन्होंने आर्य समाज की फाउंडेशन की थी। आर्य समाज के फाउंडर थे स्वामी दयानंद सरस्वती, और ये पहले ऐसे इंडियन थे जिन्होंने स्वराज की कॉल दी थी और बोला था इंडियन फॉर इंडिया, ऐसे करके कई सारे नारे दिए थे। और फाइनली इसको लोकमान्य तिलक ने उठा भी उठाया भी था, और फिर फाइनली स्वराज वर्ड आगे काफी, फिर ये दादा भाई नौरोजी ने 1906 में जिसे ये इंडियन नेशनल कांग्रेस में पहली बार जो स्वराज जो भी नौ उन्नीस सौ छह में पास हुआ था जो रिजोल्यूशन, उसमें भी स्वराज बोला गया था कि इंडिया के लिए स्वराज चाहिए, और फिर गांधी जी और कई सारे लो, वो लोगों ने किया था। स्वामी दयानंद सरस्वती जी को इनको पॉइजन पॉइजन कर दिया गया था, और कई सारे लोग दुश्मन हो गए थे क्योंकि रिफॉर्म कर रहे थे हर चीज में, तो लोगों को लग रहा था कि ये धर्म में दखलंदाजी कर रहे हैं। अनुशीलन समिति, ये इसके बारे में कुछ फैक्ट जान लीजिए। अनुशीलन समिति जो थी ये बंगाल में बेस्ड थी और ये 1906 में स्टार्ट हुई थी।
अनुशीलन समिति, ये क्रांतिकारी संगठन थी। इससे रिलेटेड फैक्ट याद कर लीजिए, ये क्वेश्चन आता है और हमेशा आता रहता है, आएगा भी, तो आपका रिवीजन हो रहा है इससे। तो अनुशीलन समिति ये कहाँ पे बेस्ड थी? बंगाल में स्टार्ट हुई थी, 1906 में इसको स्टार्ट किया गया था औरोबिंदो घोष और उनके भाई बरिंदा घोष, इन दोनों ने मिलके। ये जो थी अनुशीलन समिति, ये हिंदू की सांख्य फिलोसफी से इन्फ्लुएंस थी और ये इसके दो प्रोमिनेंट मतलब ब्रांचेस थी, एक थी वेस्ट बंगाल में और एक थी ईस्ट बंगाल में। वेस्ट बंगाल यानी कि जो हमारे पास है इंडिया में रह गया, उसका नाम था ये जुगांतर ग्रुप, और जो ईस्ट बंगाल यानी कि जो पाकिस्तान के पास चला गया था और फिर फाइनली इंडिया ने जो ब्रेक करके बांग्लादेश बना दिया था, उसका नाम था, वहां पे जो थी समिति वो थी ढाका अनुशीलन समिति। तो ये अनुशीलन समिति बंगाल में पूरी बनाई गई थी, वेस्ट बंगाल में भी थी, ईस्ट में भी थी। वेस्ट बंगाल पे इसका नाम था जुगांतर, ईस्ट बंगाल पे इसका नाम था ढाका अनुशीलन समिति। और इसको स्टार्ट किसने किया था? अरविंदो घोष ने और उनके भाई बरिंदा घोष ने 1906 में बनाया था। AITUC 1920 में बनाई गई थी, मैं आपको बता चुका हूं अभी, बॉम्बे में बनाई गई थी। और इसके पहले जो अध्यक्ष थे वो थे लाला लाजपत राय। अबुल कलाम आजाद, ये उस टाइम पे इन्होंने, इनके टाइम पे ही क्रिस मिशन और लॉर्ड वावेल दोनों आए थे, दोनों से इन्होंने वार्ता की। देखिए अब अबुल कलाम आजाद के बारे में मैंने आपको स्टार्टिंग में बताया था कि कुछ फैक्ट देखेंगे जो आपको याद रखने चाहिए। अबुल कलाम आजाद ये इंडिया के पहले, ये फर्स्ट मिनिस्टर ऑफ एजुकेशन थे। तो ये क्वेश्चन आ चुका है कई बार कि who was the first minister of education, वो थे अबुल कलाम आजाद। इनके जो कंट्रीब्यूशन था इनका एजुकेशन से रिलेटेड फील्ड में, इसीलिए इनके बर्थडे को नेशनल एजुकेशन डे मनाते हैं, जो कि 11 नवंबर को हर साल पूरे इंडिया में मनाया जाता है। तो आप ये याद रखिएगा। और ये इनके बारे में एक फैक्ट है, Abul Kalam Azad he became the youngest person to serve as the president of Indian National Congress. मतलब इंडियन नेशनल कांग्रेस का आजादी से पहले जो यंगेस्ट प्रेसिडेंट बना है उनका नाम था अबुल कलाम आजाद। और अभी मैंने आपको बताया था कि 1923 में भी बने थे अबुल कलाम आजाद और 1940 से लेकर 46 तक लगातार 6 साल भी बने थे। अगर ये भी क्वेश्चन आता है कि इंडिपेंडेंस से पहले सबसे लंबे टाइम तक लॉन्गेस्ट सर्विंग जो इंडियन नेशनल कांग्रेस का प्रेसिडेंट कौन रहा है, अबुल कलाम आजाद रहे हैं। उसके अलावा इनके कुछ देखिए, अबुल कलाम आजाद का एक हिंदू मुस्लिम यूनिटी के लिए एक ये न्यूज़पेपर था अल हिलाल, इसमें हिंदू मुस्लिम एकता के बारे में लिखा करते थे कि हिंदू मुस्लिम एकता होनी चाहिए, उससे रिलेटेड जो भी आर्टिकल्स हैं। इनकी बुक थी एक अबुल कलाम आजाद की, इंडिया विंस फ्रीडम। तो ये क्वेश्चन आ सकता है, who wrote the book India wins freedom, Abul Kalam Azad wrote the book India wins freedom. और ये इनकी पॉलिटिकल लाइफ के बारे में थी। और एक इनकी और बुक थी जो आपने नहीं सुनी होगी, पक्की बात है, गुबर ए खातिर। ये मैंने भी आज मैं देख रहा था तो मैंने भी देखी पहली बार। तो गुबर ए खातिर ये भी बुक अबुल कलाम आजाद जी ने लिखी है।
सांप्रदायिक अवार्ड यानी कि कम्युनल अवार्ड और पूना पैक्ट ये देखिए 1931 में लॉर्ड इरविन का पैक्ट हो गया था गांधी जी से, गांधी इरविन पैक्ट जिसको बोलते हैं। उसके बाद क्योंकि पहले वाले आरटीसी में राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस में गांधी जी गए नहीं थे और फिर जब ब्रिटिशर्स ने देखा कि जब इतना बड़ा इंडिया का लीडर ही नहीं आ रहा है, उस टाइम पे गांधी जी से बड़ा इंडिया में मतलब इतने स्टेचर का कोई लीडर नहीं था और कांग्रेस में भी उनका सबसे बड़ा ही पद था, तो वो नहीं गए थे। तो फिर वो उन्होंने ब्रिटिशर्स ने गांधी जी को अपीज करना स्टार्ट किया और फाइनली गांधी इरविन पैक्ट हुआ। कुछ कुछ कंसेशन दिए थे, भगत सिंह की फांसी नहीं, नहीं दी थी, फिर भी गांधी जी मान गए थे, इसीलिए इनका आज भी क्रिटिसिज्म भी होता है। उसके बाद फिर ये गए थे तो वहां पे सेकेंड राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस में भी कुछ बात नहीं बनी थी और जो वहां पे रैमसे मैकडोनल्ड था पीएम ब्रिटिश का, ब्रिटिश इंडिया वहां का ब्रिटेन का, उसने फाइनली कम्युनल अवार्ड दे दिया था ये बी आर अंबेडकर के कहने पे कि हाँ आपको भी सेपरेट इलेक्टोरेट मिल जाएगा, लेकिन उस पे गांधी जी गुस्सा हो गए और उन्होंने बोला कि ये हिंदू धर्म को आप बांटने की बात कर रहे हो और फाइनली यहाँ पे आके जो उनका हमेशा पहले करते थे फास्ट पे बैठ गए थे और फाइनली फिर बी आर अंबेडकर जी ने और बाकी जो इंडिया के लीडर्स थे उन्होंने मनाया उनको। पुणे में ये आगा खान प्लेस में पहले से एक जो जेल है वहां पे, जहां भी संजय दत्त को भी बंद किया गया था, वहां पे ही इनको भी, गांधी जी को भी ये थे ये, और फाइनली उसमें पैक्ट हुआ था, उसी को बोलते हैं पूना पैक्ट। उसमें जो शेड्यूल कास्ट थी उनकी सीटें पहले इनको सेपरेट इलेक्टोरेट में मैकडोनल्ड ने दी थी इकतालीस, इकहत्तर, गांधी ने कहा कि आप अपना सीटों का, सीटें बढ़ा लो और रिजर्वेशन कर लो, तो तभी से एक, एक, एक तरह से आप बोल सकते हैं जो रिजर्वेशन सिस्टम है इंडिया में उसकी भी स्टार्टिंग हो गई। भारत छोड़ो आंदोलन यानी कि क्विट इंडिया, इसके टाइम पे इंग्लैंड का प्रेसिडेंट था विंस्टन चर्चिल, ये आप याद रखिएगा, ये क्वेश्चन आ चुका है। AITUC All India Trade Union Congress की स्थापना बंबई में हुई थी, एक बार फिर से देख लीजिए, 1920 में हुई थी, 31 अक्टूबर 1920 में लाला लाजपत राय, जोसेफ बप्टिस्टा, एन एम जोशी ने की थी। अमृत बाजार पत्रिका की स्थापना किसने की थी? शिशिर कुमार घोष ने। अमृत बाजार पत्रिका जो है ये ओल्डेस्ट डेली न्यूज़पेपर है, one of the oldest daily newspaper है इंडिया का। बंगाली स्क्रिप्ट में पहले लिखा गया था अमृत बाजार पत्रिका, फिर इसको फाइनली इंग्लिश में इवॉल्व कर दिया गया था। और ये जो इसका डेब्यू हुआ था अमृत बाजार पत्रिका का, वो हुआ था 20 फरवरी अठारह सौ अड़सठ को। शिशिर कुमार घोष और मोतीलाल घोष जी ने किया था इसको, अमृत बाजार पत्रिका को। गांधी इरविन पैक्ट मैं आपको बता चुका हूं कि इसमें कुछ कुछ कंसेशन दिए थे ब्रिटिश ने, ब्रिटिशर्स ने इंडिया को, और इसीलिए गांधी जी गए थे वहां पे। तो इंडियन नेशनल कांग्रेस ने सिर्फ एक ही राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस में पार्टिसिपेट किया है, उसमें गांधी जी इंडियन नेशनल कांग्रेस के रिप्रेजेंटेटिव थे। और बाकी राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस के मैं आपको फैक्ट बता चुका हूं कि पहली वाली राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस किसके शासनकाल में हुई थी, किसके मतलब कौन उस टाइम पे वॉइस रहा था, वो थे लॉर्ड इरविन। और जो सेकंड और थर्ड हुई थी उस टाइम कौन थे, उस टाइम थे लॉर्ड वेलिंगटन।
पाँच मार्च 1931 को देखिए, जब सेकेंड राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस होने वाली थी, लंदन में हुई थी, तीनों की तीनों। ये इरविन के साथ इन्होंने पैक्ट किया था। इरविन ने उससे पहले एक अनाउंसमेंट किया था कि हम इंडिया को डोमिनियन स्टेटस दे देंगे, उसमें कोई टाइम नहीं बताया था, तो इसीलिए कोई बात नहीं बन रही थी। देखिए, जो गांधी इरविन पैक्ट हुआ था उसमें फिर सरोजनी नायडू ने इसको स्टेटमेंट दिया था, एक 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 वो ये स्टेटमेंट वाक्य बोला था, द टू महात्माज। और ये द टू महात्माज किसको किसको बोला था? एक गांधी और एक इरविन। ये पैक्ट हो गया था, इसी के लिए इन्होंने अप्रिशिएट किया था सरोजिनी नायडू ने। तो ये पूछा जा सकता है द टू महात्माज किसने बोला था और किससे रिलेटेड बोला था? सरोजिनी नायडू ने बोला था गांधी इरविन पैक्ट के बाद। जब गांधी इरविन पैक्ट हो गया था, ये बोल दिया था कि जो पॉलिटिकल प्रिजनर्स हैं उनको छोड़ देंगे, और और भी कोई सारे कंसेशन दिए थे, जो जमीनें जब्त की गई हैं वो सब कर देंगे। वो उन्होंने बोला था कि बस जो भगत सिंह है उनको फांसी के लिए नहीं मान रहे थे, तो वो आपको याद रखना चाहिए। मदन मोहन मालवीय का नाम आपने सुना होगा, भारत रत्न मिल चुका है इनको अभी थोड़े दिनों पहले ही, जब एनडीए की सरकार आई थी। इनके बारे में कुछ फैक्ट ये है कि इनको पहली बात तो महामना बोलते थे, और ये बनारस हिंदू यूनिवर्सिटी यानी कि बीएचयू जो कि वाराणसी में 1916 में उसके फाउंडर थे। देखिए, सबसे पहले एक सेंट्रल हिंदू कॉलेज था जिसको बनाया था, जिसके मतलब जो फाउंडर थी वो थी एनी बेसेंट, उसी को बाद में और ज्यादा एक्सटेंड करके बना दिया गया बीएचयू, जिसको ये, जिसमें जो मेजर जो मेजर रोल था वो मदन मोहन मालवीय जी का था। इन्होंने एक ये अखबार को भी संबोधित किया था, संपादित किया था, द लीडर नाम था उसका। ये हाईली इन्फ्लुएंशियल इंग्लिश न्यूज़पेपर था द लीडर, इसको इन्होंने पब्लिश करवाया था, स्टार्ट किया था पब्लिश करवाना इलाहाबाद से 1909 में। ये आप याद रखिएगा। द लीडर किसने किया था स्टार्ट? ला, ये मदन मोहन मालवीय जी ने, जिनको कि महामना भी बोलते थे। ये भारत रत्न भी हैं इस समय, और इन्होंने इलाहाबाद 1909 से, इलाहाबाद में चालू किया था 1909 से। हिंदुस्तान टाइम्स के भी ये चेयरमैन रहे थे 1924-26 तक, और उसके अलावा इन्होंने काफी प्रयास किए थे, इसीलिए एक हिंदुस्तान दैनिक भी 1936 में स्टार्ट हो गया था। कुछ और फैक्ट है, अठारहवीं शताब्दी में, अठारहवीं सदी में बंगाल में जो वस्त्र उद्योग हुआ था उसके पतन का मुख्य कारण था ब्रिटेन को निर्यात करने वाले माल पर उच्च तटकर लगाते थे। इंडिया में जो इंडिया से बाहर जाता था माल उस पर हाई टैक्स लगा देते, इंडिया में जो आता था बाहर से इंपोर्ट होके उस पर ये टैक्स नहीं लगाते थे, इसीलिए ड्रेन ऑफ वेल्थ हो रहा था। उसको दादा भाई नौरोजी, जिनको कि grand old man of India भी बोलते हैं, उन्होंने अपनी एक बुक थी poverty and un British rule in India, उसमें पूरा ये सब जो ब्रिटिशर्स की पॉलिसी है उनको एक्सपोज किया है।
बटलर कमेटी बनाई गई थी 1927 में। उसका जो मेन एम था वो क्या था, उद्देश्य क्या था? भारत सरकार और देसी राज्यों के बीच में संबंधों को सुधारना। 1906 में मिंटो से शिमला में ये मुसलमानों ने ये मिला थे और एक पृथक निर्वाचन वर्ग के लिए प्रार्थना की थी। नागरिक सेवाओं के लिए प्रतियोगी परीक्षा प्रणाली को फाइनली 1853 में स्वीकार किया गया था। राज सी राजगोपालाचारी के बारे में आपको बता चुका हूँ, ये इंडिपेंडेंट इंडिया के पहले और लास्ट गवर्नर जनरल थे। एक ये गांधी जी के एक ये क्वेश्चन आ चुका है एक बार कि सबसे करीबी मित्र कौन थे स्वाधीनता आंदोलन के टाइम पे, वो थे चार्ली एंड्रयूज। एक मूवी थी द गांधी, उसमें भी अगर आप देखें तो दिख जाएँगे आपको। ये ऐसी आपको मूवी देखनी चाहिए जो जिसमें सब फैक्चुअल चीजें आपको क्लियर हो, जैसे कि सुभाष भगत ये सॉरी सुभाष चंद्र बोस वाली मूवी, शहीद भगत सिंह वाली, कई सारी मूवी हैं ऐसी। गांधी जी वाली तो आपको देखनी चाहिए। देखिए मूवी देखने में क्या होता है आजकल, जैसे यूट्यूब काफी ज्यादा चल रहा है तो लोग वीडियो देखते हैं। आपने देखा होगा, आपने न्यूज अगर आपको देखते हैं, टीवी देखते हैं दूर से, उसमें आपको ज्यादा समझ में आ जाता है और कई दिनों तक याद भी रह जाता है। लेकिन अगर आप किसी न्यूज को पढ़ेंगे एक पेपर लेकर दस दस पन्ने का, तो उसमें से बहुत सारी चीजें, बहुत कम चीजें दिमाग में आ पाती हैं। तो या तो आप ऑडियो जो मेमोरी होती है, जो ऑडियो आप सुनते हैं या फिर वीडियो सुनते हैं या फिर मूवी देखते हैं, आप खुद भी करके देख सकते हैं। अगर आप मूवी देखें तो उसके सीन कई दिनों तक, बचपन से भी अगर हमने कई मूवी देखी होगी तो उसके सीन कई दिनों तक याद रहते हैं। इसीलिए जो पिक्टोरियल मेमोरी होती है, जो ऑडियो मेमोरी होती है, उसको ज्यादा इफेक्टिव माना जाता है। तो इसीलिए आपको ऐसी पिक्चरें देखनी चाहिए। देखिए जब गांधी जी आ गए थे वापस, जब सेकंड राउंड टेबल में गुस्सा होके, और फाइनली फिर गांधी जी को यहाँ पे को गांधी जी को बंद कर दिया गया था और कांग्रेस को भी गैर कानूनी घोषित कर दिया गया था चार जनवरी 1932 को। पूना पैक्ट का मैं बता चुका हूँ, उसका उद्देश्य था दलित वर्ग को प्रतिनिधित्व देना, सीटें बढ़ा दी थी इकहत्तर से 147 और रिजर्व कर दी थी। इंडिया ने जब फाइनली जो ब्रिटिश ने इंडिया को, मतलब इंडिया इंडिपेंडेंट हुआ, तो लास्ट जो इंडियन नेशनल कांग्रेस के प्रेसिडेंट थे वो थे जेबी कृपलानी, उन्नीस सौ सैंतालीस में जो सेशन हुआ था। सत्ता जब हस्तांतरित हुई थी अंग्रेजों से भारतीयों को। बंगाल पार्टीशन हुआ था 16 अक्टूबर 1905 को, डेट याद रख लेना। उसके बाद स्वदेशी मूवमेंट चालू हो गया था। 1911 में ये वापस आ गया था, अगेन यूनाइटेड कर दिया गया था बंगाल। झंडा गीत श्यामलाल पार्षद ने लिखा था, ये फ्लैग सॉन्ग ऑफ इंडिया होता है, हर साल इसको गाते हैं फ्लैग, जो भी फ्लैग होस्टिंग सेरेमनी होती है इंडिपेंडेंस डे पे, 15 अगस्त पे और रिपब्लिक डे के सेलिब्रेशन में उस दिन झंडा गीत गाया जाता है। उसको लिखा किसने था? श्याम लाल पार्षद ने।
सबसे पहले सर्वोदय शब्द का इस्तेमाल किया था गांधी जी ने। पुर्तगाली उपनिवेश का प्रथम वायसराय था फ्रांसिस्को अल्मीडा, डी अल्मीडा। कुका आंदोलन को किसने संगठित किया? गुरु राम सिंह ने। कुंवर सिंह ने अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह का नेतृत्व बिहार से किया था। इंडियन एसोसिएशन के जो फाउंडर थे वो थे सुरेंद्र नाथ बनर्जी। सुरेंद्र नाथ बनर्जी के बारे में कुछ आपको फैक्ट याद रखने चाहिए। सुरेंद्र नाथ बनर्जी ने ये इंडियन नेशनल लिबरेशन फेडरेशन की स्टार्ट किया था इनको। तो ये पूछा सकता है कि इंडियन नेशनल लिबरेशन फेडरेशन को किसने स्टार्ट किया था? सुरेंद्र नाथ बनर्जी जी ने। इनको राष्ट्र गुरु भी बोलते थे। ये भी पूछा सकता है कि इंडियन नेशनल मूवमेंट के टाइम पे राष्ट्र गुरु किसको बोलते थे? तो वो थे सुरेंद्र नाथ बनर्जी। और उसके अलावा एक द बंगाली न्यूज़पेपर था, उसके एडिटर कौन थे? वो थे सुरेंद्र नाथ बनर्जी। ये तीनों फैक्ट याद रखिएगा। सुरेंद्र नाथ बनर्जी ने क्या क्या किया था? इंडियन नेशनल लिबरेशन फेडरेशन को स्टार्ट किया था, इंडियन इंडियन एसोसिएशन को स्टार्ट किया था, राष्ट्र गुरु इनको बोला जाता था, और द बंगाली न्यूज़पेपर के एडिटर थे ये। ट्रीटी ऑफ इलाहाबाद के बाद रॉबर्ट क्लाइव ने मुर्शिदाबाद का जो उप दीवान था मोहम्मद रजा खान को बनाया था। एक पील आयोग का गठन हुआ था, वो इसलिए हुआ था कि अठारह सौ सत्तावन में जो विद्रोह था उसके बाद ब्रिटिश सैनिकों को एकजुट करने के लिए पील आयोग। बंगाल के विभाजन में बता चुका हूँ, सोलह अक्टूबर उन्नीस सौ दो हजार सोलह, गलत लिखा हुआ है, सोलह अक्टूबर उन्नीस सौ पांच को हुआ था। उधम सिंह मैं आपको बता चुका हूँ, उस टाइम पे जब ये जलियांवाला हत्याकांड हुआ था तो जो कर्नल डायर थे, एक कर्नल डायर थे जिन्होंने वो ऑर्डर दिया था, और एक उस टाइम पे उसी जगह के अमृतसर के गवर्नर थे, वो भी, उनका नाम भी डायर था, उनको गोली मार दी थी जाके, जो उस टाइम पे गवर्नर थे यूके में जाके, इंग्लैंड में जाके मतलब। कैबिनेट मिशन सबसे लास्ट मिशन था, और इसका मेन एम यही था कि जो ट्रांसफर ऑफ पावर होनी इंडिया से, ब्रिटिश से इंडिया को, वो कैसे की जाए। तो उसकी अध्यक्षता किसने की थी? ये पहली बात तो ये इनिशिएटिव स्टार्ट किया था क्लीमेंट एटली जी ने, ये क्लीमेंट एटली ने, जी ने नहीं, सॉरी, क्लीमेंट एटली उस टाइम पे यूके का प्राइम मिनिस्टर था, और इसने ये कैबिनेट मिशन को भेजा था इंडिया पे। और ये जो इसमें कौन-कौन थे, Lord Pethick Lawrence secretary of state थे उस टाइम के, सर स्टैफोर्ड क्रिप्स जो उस टाइम के जिन्होंने अध्यक्षता की थी, और ए वी अलेक्जेंडर, इन तीनों ने मिलके कैबिनेट मिशन लाया था। और फाइनली इसी मिशन के बाद ट्रांसफर ऑफ पावर की गई थी इंडिया में।
ब्रिटिश इंडिया को। इंकलाब जिंदाबाद आपने सुना ज़रूर होगा, लेकिन इसके बारे में फैक्ट का आपका शायद ना क्लियर हो, ये क्वेश्चन कई बार गलत हो जाता है। इंकलाब जिंदाबाद का जो टर्म है, इसको सबसे पहले लिखा था हसरत मोहानी ने अपनी कविता में। उसके बाद इसको सबसे पहले यूज़ किसने किया था? भगत सिंह ने यूज़ किया था। तो ये अगर क्वेश्चन आएगा कि इंकलाब जिंदाबाद को लिखा किसने था या फिर इंट्रोड्यूस किसने किया था, जो टर्म कॉइन किसने किया था, वो थे हसरत मोहानी। लेकिन जो सबसे पहली बार यूज़ किसने किया, उपयोग में किसने लाया, वो थे भगत सिंह। कर्नाटिक वॉर की पूरी सीरीज़ थी, वो फ्रांस और इंग्लैंड के बीच में हुए थे। पहला जो कर्नाटिक वॉर था, ऑस्ट्रिया में जो भी राजगद्दी जंग था, वो चल रहा था, उसके लिए हुआ था। अठारह में जो अधिनियम आया था, उसमें लॉर्ड कॉर्नवालिस को अपने जो काउंसिल के फैसले थे, उनको रद्द करने का अधिकार मिल गया था। दादा भाई नौरोजी ने, देखिए दादा भाई नौरोजी तीन बार इंडियन नेशनल कांग्रेस के प्रेसिडेंट रहे थे और 1906 में इन्होंने कांग्रेस, जो कलकत्ता में कांग्रेस अधिवेशन की थी, उसकी भी अध्यक्षता की थी। और ये 1906 वाला जो सेशन है, कोलकाता वाला, वो काफ़ी इंपॉर्टेंट है क्योंकि उसमें इंडियन नेशनल कांग्रेस ने पहली बार स्वराज शब्द को इंट्रोड्यूस किया था। अपना जो रिजोल्यूशन दिया था, उसमें स्वराज को बताया था कि स्वराज चाहिए, इंडिया की डिमांड है। मतलब उसमें एक्सट्रीमिस्ट जीत गए थे। ये दूसरा जो, देखिए दादा भाई नौरोजी दूसरे जो इंडियन नेशनल कांग्रेस का था 1886 उसकी भी अध्यक्षता इन्होंने की थी। इनके बारे में कुछ फैक्ट जान लेते हैं। Grand old man of India यानी कि दादा भाई नौरोजी, तीन बार ये इंडियन नेशनल कांग्रेस की पोस्ट पे इलेक्ट हुए थे। अठारह में, यानी कि जब सेकंड सेशन हुआ था, पहला हुआ था अठारह में, दूसरा हुआ था अठारह में। तो सेकंड वाले में प्रेसिडेंटशिप किसने की थी? दादा भाई नौरोजी ने। अठारह में भी फिर इन्होंने की थी प्रेसिडेंटशिप और फिर 1906 में। तीन बार दादा भाई नौरोजी इंडियन नेशनल कांग्रेस के प्रेसिडेंट रहे हैं, आपको याद रखना चाहिए। इनको grand old man of India भी बोलते हैं, president of Indian National Congress thrice बता चुका हूँ। इन्होंने कांग्रेस के लिए, कांग्रेस की जो डिमांड थी स्वराज की, सेल्फ रूल की, वो सबसे पहली बार जो पब्लिकली एक्सप्रेस किया था वो किया था 1906 के कोलकाता सेशन में। कई जगह आंसर 1905 लिखा हुआ है क्वेश्चनों में, ये पूछा गया क्वेश्चन है, वो गलत है। 1906 में कोलकाता में जो सेशन हुआ था उसमें स्वराज को इंट्रोड्यूस किया था दादा भाई नौरोजी ने। मैथ के प्रोफेसर थे, नेचुरल फिलोसफी के भी प्रोफेसर थे ये। एल्फिंस्टोन इंस्टीट्यूशन में ये क्वेश्चन आ सकता है, ये आ चुका है कि एल्फिंस्टोन इंस्टीट्यूशन के प्रोफेसर कौन थे? Dada Bhai Naoroji. And he was the first Indian to become a professor of any college. पहले इंडियन थे जो कि प्रोफेसर बने थे उस टाइम पे ब्रिटिश इंडिया के कॉलेज में। लिबरल पार्टी के भी मेंबर थे ये, तो ये एमएलए थे, एमपी थे सॉरी, ये Liberal Party member of parliament थे ये यूके के हाउस ऑफ कॉमन्स में।
तो he was the first Asian to be a British MP, ये भी आप याद रखिएगा। ज्ञान प्रसारक मंडली यानी कि society for promotion of knowledge को इन्होंने सेटअप किया था दादा भाई नौरोजी जी ने। इनकी बुक थी poverty and un British rule in India, जिसने की ब्रिटिशर्स की इकोनॉमिक पॉलिसी को एक्सपोज कर दिया था कि ब्रिटिशर्स पहली बात तो सैलरी भी ले जाते हैं यहाँ से, यहाँ का सब सामान ले आते हैं वहाँ पे बिना टैक्स दिए हुए, यहाँ पे अपने खर्चे के नाम पे आर्मी यहाँ पे बनाते हैं, मतलब बहुत सारे फिर अपने जो वहाँ के लोग यहाँ से जॉब करके गए उनको पेंशन देते हैं, बोनस देते हैं, डिविडेंड देते हैं। ये सब चीजें मतलब इकोनॉमिक पॉलिसी हो रही है, जो इकोनॉमिक पॉलिसी बहुत खराब है, इंडिया का ड्रेन ऑफ वेल्थ हो रहा है और लगातार जो ड्रेन ऑफ वेल्थ थ्योरी है उसको किसने एक्सपोज किया था? दादा भाई नौरोजी, जिनको कि grand old man of India भी बोलते हैं। तीन बार ये कांग्रेस के अध्यक्ष रहते हैं, आपको याद रखना चाहिए। ज्ञान प्रसारक मंडली को इन्होंने स्टार्ट किया था। ये पहले एशियन थे जिनको कि ब्रिटिश एमपी बनाया गया था और एल्फिंस्टाइन, एल्फिस्टोन इंस्टीट्यूशन में ये प्रोफेसर थे, पहले इंडियन थे जिनको कि प्रोफेसर बनाया गया था। ये सब फैक्ट आपको याद रखने चाहिए दादा भाई नौरोजी के बारे में। विनोबा भावे जो थे उन्होंने इंडिविजुअल सत्याग्रह स्टार्ट किया था। देखिए इंडिविजुअल सत्याग्रह गांधी जी के कहने पे स्टार्ट किया था। गांधी जी ने कहा था कि अब बड़े लेवल पे सत्याग्रह नहीं हो सकता है, मास लेवल पे नहीं हो सकता है, तो आप इंडिविजुअली करो, एक एक करके जाएगा बंदा और वो राइट टू स्पीच को अपनी अफर्म करेगा। उसका जो इंडिविजुअल सत्याग्रह का जो मेन जो एम था वो कोई एकदम से ऐसा इंडिपेंडेंस नहीं था, बस ये था कि to affirm the right of speech, right to speech हम अपनी जाके करेंगे और अलग-अलग जगह पे जाके प्रदर्शन करना था। सबसे पहले जो इंडिविजुअल सत्याग्रह या पर्सनल सत्याग्रह या फिर व्यक्तिगत सत्याग्रह इसके लिए जो चूज किए गए थे उनका नाम था आचार्य विनोबा भावे। सेकंड का भी नाम को आपको याद रखना चाहिए। सेकंड जो ये इंडिविजुअल सत्याग्रह के लिए किए गए थे वो थे जवाहरलाल नेहरू। थर्ड भी थे एक, उनका भी नाम आपको याद रखना चाहिए, उनका नाम था ब्रह्मदत्ता। अभी तक आपने फर्स्ट सेकंड देखा होगा, थर्ड शायद ना देखा हो। इन तीनों को गांधी ये इन तीनों को जेल भेज दिया गया था फाइनली फिर डिफेंस ऑफ इंडिया के एक्ट को तोड़ने के लिए। ये मैंने आपको बता दिया कि ये उस टाइम पे मास मूवमेंट वायलेंट हो सकता था और इसीलिए क्योंकि युद्ध उद्ध चालू हो गया था 1939 में सेकेंड वर्ल्ड वॉर, तो उसी लिए नॉन वायलेंस उसका फिलोसफी रखी गई थी इंडिविजुअल सत्याग्रह की, और एकदम केयरफुली सिलेक्ट किया जा रहा था इंडिविजुअल को, ऐसे लोगों को ही सिलेक्ट किया जा रहा था जो एकदम मॉडरेट नेचर के थे, और उसमें बस उसको राइट टू स्पीच अपनी ये करनी थी और टू अफर्म करनी थी, मतलब राइट टू स्पीच और प्रदर्शन करने थे शांतिपूर्वक तरीके से।
महात्मा गांधी ने बोला था जब क्रिस्प ये प्रपोजल आया था कि ये एक क्रिस्प प्रस्ताव जो है, ये एक टूटते हुए बैंक के नाम एक उत्तर दिनांकित चेक था, यानी कि post dated cheque drawn on a crashing bank. मतलब है कि एक बैंक है वो बेकार हो गई है, उसमें कोई एकदम बैंकरप्ट हो गई और फिर आपने उसका चेक दिया है कि वो जब खत्म हो जाए तब हम उससे चेक निकालने आके। क्रिप्स मिशन आया था 1942 में और इसने इंडिया को डोमिनियन स्टेटस देने की बात कही थी, वो भी तब जब वॉर खत्म हो जाएगा और उसके बाद इलेक्शन भी तब कराए जाएँगे जब वॉर खत्म हो जाएगा, इसीलिए क्रिस्प को रिजेक्ट कर दिया था इंडियंस ने। दोनों जो इंडिया की मेजर पार्टीज थी, कांग्रेस और मुस्लिम लीग, दोनों ने क्रिस्प मिशन के प्रपोजल्स को रिजेक्ट कर दिया था और इसीलिए फाइनली क्रिस्प मिशन एक फेलियर हो गया था। भारत छोड़ो आंदोलन यानी कि क्विट इंडिया मूवमेंट फाइनली देखिए इसका रिजोल्यूशन पास हुआ था 8 अगस्त 1942 को और फाइनली 9 अगस्त 1942 से ये स्टार्ट हो गया था। डू और डाई की कॉल दी थी, करो या मरो की कॉल दी थी महात्मा गांधी ने और इसको स्टार्ट कहाँ पे किया था? बॉम्बे से स्टार्ट किया था, गोवालिया टैंक मैदान से। इसको बोलते हैं इंडियन अगस्त मूवमेंट भी बोलते हैं, अगस्त क्रांति भी बोलते हैं ये क्विट इंडिया को या फिर भारत छोड़ो को। ये एक सिविल डिसोबीडिएंट मूवमेंट था, बॉम्बे सेशन में लॉन्च हुआ था 1942 में, 8 अगस्त को स्टार्ट हुआ था। 8 अगस्त को रिजोल्यूशन पास हुआ था और फाइनली 9 अगस्त 1942 से स्टार्ट हो गया था। सुभाष चंद्र बोस उन्नीस सौ उनतालीस में जब इनका गांधी से डिस्प्यूट हो गया था, राजेंद्र प्रसाद जी को वहां उस समय इंडियन नेशनल कांग्रेस का अध्यक्ष बना दिया गया था और इन्होंने फॉरवर्ड ब्लॉक जो कि अब बन गई है ऑल इंडिया फॉरवर्ड ब्लॉक, एक लेफ्ट विंग नेशनलिस्ट पार्टी थी उस टाइम पे, उसको बना के ये निकल लिए थे इंडियन नेशनल कांग्रेस से बाहर। उन्नीस सौ उनतालीस में बनी थी ये पार्टी। इसका जो मेन जो है इस समय स्ट्रांग होल्ड वो वेस्ट बंगाल में ही है। अभी भी ये कुछ पॉलिटिकली एक्टिव है ये। दांडी जो यात्रा थी यानी कि जो दांडी मार्च था 12 मार्च 1930 से चालू हुआ था। गांधी जी ने बोला था कि वो जो नया मूवमेंट बड़ा लेवल पे चालू करने वाले थे, सिविल डिसोबीडिएंट मूवमेंट, उसके लिए उन्होंने बोला था कि पहले वो ये करेंगे दांडी यात्रा और फिर उसके बाद से शुरुआत करेंगे। तो इसके बारे में आपको कुछ फैक्ट देखिए मैंने सब एक जगह लिख दिए हैं दांडी मार्च से रिलेटेड जितने भी फैक्ट है। पहली बात तो ये कि दांडी मार्च 12 मार्च से ले, दांडी जो यात्रा है 12 मार्च से लेकर 6 अप्रैल तक हुई थी। दूसरी बात ये कि ये 24 दिन की मार्च थी। तीसरी बात ये कि ये इसमें 240 माइल तक चलना था, यानी कि 390 किलोमीटर तक आपको ये यात्रा स्टार्ट पूरी करनी थी। और ये स्टार्ट कहाँ से थी? साबरमती आश्रम से, अहमदाबाद से गांधी जी ने चालू की, तो डांडी विलेज तक जाना था। फाइनली मतलब मेन ये इसलिए थी कि सॉल्ट के जो लॉ थे उसमें ब्रिटिशर्स की मोनोपोली थी, तो गांधी जी ने बोला था कि नहीं हम सिविल लॉज को डिसोबीडिएंट करेंगे, हम नहीं उनको मानेंगे और सॉल्ट लॉ को हम ब्रेक करेंगे। तो वही मेन था। अठहत्तर पीपल अठहत्तर लोगों ने गांधी जी को फॉलो किया था। साबरमती आश्रम से लेकर डांडी विलेज तक गए थे। ये सब फैक्ट आप रट लीजिए एकदम, ये मैंने कई जगह से करके यहाँ पे लिखे हुए हैं। 12 मार्च से लेकर 6 अप्रैल तक यात्रा चली थी। 24 दिन का मार्च था 240 माइल्स या फिर 390 किलोमीटर गांधी जी चले थे साबरमती आश्रम से लेकर दांडी मार्च तक, दांडी विलेज तक। यही सब इसमें लिखा हुआ है। ये एक डायरेक्ट एक्शन था अगेंस्ट ये था, ये ये टैक्स का जो रेजिस्टेंस था उसी के खिलाफ था कि ब्रिटिशर्स ने अपनी नमक बनाने पे भी मोनोपोली कर ली थी और ये नमक का कानून तोड़ रहे थे। फाइनली गांधी जी ने जब 6 अप्रैल को सुबह ये करीबन साढ़े छह बजे जब नमक बनाया था तो कई सारे लोगों ने उनको ज्वाइन किया था और कई सारे लोगों ने फिर नमक ये सॉल्ट लॉ तोड़ा था। अंग्रेज़ अधिकारी जो थॉमस ब्रिज था, इसने पुर्तगालियों को सौली के स्थान पर हराया था। बंकिम चंद्र चटर्जी ने वंदे मातरम गीत लिखा था, आपको याद रखना चाहिए। कांग्रेस सोशलिस्ट, ठीक है, मैं सो और शाह जो बोलता हूँ उसमें ऐसे निकल जाता है। तो एक दो बंदों ने लिखा था कि सर आप एस के साथ आई एस क्यों जोड़ देते हैं हमेशा। देखिए ये मेरी आदत है, ये मेरी स्टाइल है, ये तो नहीं बदल सकती, आप बदल सकते हो। आप अगर चाहो तो मुझे अनसब्सक्राइब कर सकते हो बिल्कुल, कि आप अगर आपको सा और शाह इससे भी प्रॉब्लम है या फिर मेरे इस ये आई एस लगाने से प्रॉब्लम है तो आप बिल्कुल हमको अनसब्सक्राइब कर सकते हो। अगर देखिए अगर इतनी मेहनत मैं करता हूँ, अगर ये सब चीजें भी आप लोग मुझे बताने लगो कि मैं अपनी भाषा ऐसे चेंज करूँ, सा को ऐसे ये सब नहीं बोलूं, तो ये सब मैं नहीं मानूँगा। आपका मर्जी है, आपको अगर अनसब्सक्राइब करना है तो बिल्कुल कर लीजिए। जिनको लगता है कि मेरे वीडियो से फायदा होता है वो बिल्कुल रुके रहें, और जिनको पढ़ाई लिखाई से मतलब है वो बिल्कुल रुके रहें। कांग्रेस सोशलिस्ट पार्टी की बात कर रहे थे, सबसे पहली बैठक इसकी हुई थी पटना में, पटना में हुई थी। और इनको ये कांग्रेस सोशलिस्ट पार्टी एक्चुअली एक लेफ्ट विंग ग्रुप था और ये विद इन कांग्रेस था, मतलब कांग्रेस के अंदर ही बनाया गया था ये। तो सीएसपी यानी कि कांग्रेस सोशलिस्ट पार्टी, ये क्वेश्चन आ चुका है कि it was a left wing organisation within Congress. तो एक, एक ऑप्शन में था विद इन कांग्रेस और एक ऑप्शन में था आउटसाइड द कांग्रेस। तो ये विद इन कांग्रेस था, कांग्रेस के अंदर ही एक लेफ्ट विंग ग्रुप बना लिया गया था जिसको बोला गया था कांग्रेस सोशलिस्ट पार्टी। और इसको किसने स्टार्ट किया था? आचार्य नरेंद्र देव ने और दूसरे जयप्रकाश नारायण, इन दोनों ने मिलकर इसको स्टार्ट किया था। 1934 में स्टार्ट हुई थी ये पार्टी, कांग्रेस सोशलिस्ट पार्टी। देखो उस टाइम पे लेफ्ट जो लेफ्ट फिलोसफी है उसका इन्फ्लुएंस काफी ज्यादा बढ़ता जा रहा था कांग्रेस में। जैसे जवाहरलाल नेहरू भी काफी ज्यादा इसकी सोशलिज्म की तरफ इंस्पायर थे, सुभाष चंद्र बोस थे काफी ज्यादा इंस्पायर। तो जितने भी उस समय के यूथ थे कांग्रेस में वो सब लेफ्ट की तरफ थे और उस टाइम पे इन, इन, ये कांग्रेस सोशलिस्ट पार्टी बनी थी। और इसको किसने बनाया था? आचार्य नरेंद्र देव और जयप्रकाश नारायण ने मिलके 1934 में। And this was formed within the Congress, Congress के अंदर ही बनाई गई थी।
ये स्वराज मेरा जन्म सिद्ध अधिकार है, मैं लेकर रहूँगा, ये पता ही होगा आपको। गांधी इरविन पे 1931 में समझौता हुआ और finally Gandhi ji Indian National Congress के रिप्रेजेंटेटिव थे सेकंड आरटीसी में। बी आर अंबेडकर ही ऐसे बंदे थे जिन्होंने तीनों की तीनों राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस में पार्टिसिपेट किया था। 1920 में, एक अगस्त 1920 में नॉन कॉपरेशन मूवमेंट चालू हुआ था। और इसमें गांधी जी ने देखिए, इसमें खिलाफत जो आंदोलन था उसको भी इंक्लूड कर लिया था कि हिंदू मुस्लिम दोनों मिल जाएँगे तो और ज़्यादा यूनिटी आ जाएगी और ज़्यादा मूवमेंट स्ट्रांग हो जाएगा। और नॉन कॉपरेशन मूवमेंट देखिए 1920 से लेके 22 तक हुआ है, कुछ उसके फैक्ट दिए हुए हैं। गांधी जी ने इसको स्टार्ट किया था, सेल्फ गवर्नेंट या फिर स्वराज के लिए स्टार्ट किया गया था। ये सबसे पहला इतने लार्ज स्केल पे सिविल डिसोबीडिएंट था, ये सिविल डिसोबीडिएंट या सत्याग्रह था उस टाइम पे सबसे पहला इतने बड़े लेवल पे जो मूवमेंट था। ये देखिए, ये चालू क्यों हुआ था? पहली बात तो जो जलियांवाला बाग हत्याकांड हो गया था, उसके बाद फिर एक हंटर कमीशन अपॉइंट किया गया था और उसमें भी जो जनरल ये डायर था, रेजिनाल्ड डायर था, इसको निर्दोष करार दे दिया गया और कोई एक्शन नहीं लिया गया, बल्कि उसको अवार्ड दिया गया था वहाँ ब्रिटिश की पार्लियामेंट में। इसीलिए इंडियंस में गुस्सा बढ़ता जा रहा था। फिर रॉलेट एक्ट आ गया था और कई सारी इवेंट एक के बाद एक आ गई और उसके बाद मुस्लिम्स को भी जैसे जब सेकेंड वर्ल्ड वॉर में ये सॉरी फ़र्स्ट वर्ल्ड वॉर में जब ये हार गए थे तो ओटोमन एम्पायर का जो था वहाँ पे उनको हटा दिया था खलीफा, और वो मुस्लिम के लिए काफी ज्यादा आइडल मानते थे उसको कि वो एक मुस्लिम गुरु माना जाता था, उसी के लिए फिर जो मुस्लिम भी थे पूरी दुनिया में वो भी काफी ज्यादा रोष में थे और इसीलिए गांधी जी ने हिंदुओं को और मुस्लिमों को दोनों के जो मतलब इंडिया में भी लोग गुस्सा थे जलियांवाला बाग कांड की वजह से, मुस्लिम गुस्सा थे, ये जो खलीफा को हटा दिया गया था तुर्की के, तो दोनों को मिला के ब्रिटिशर्स के खिलाफ आंदोलन छेड़ दिया था, नॉन कॉपरेशन मूवमेंट। इसमें क्या क्या करना था कि नॉन वायलेंट रहना था। सबसे पहली बात तो गांधी जी का ये था कि जो उनके प्रिंसिपल है उनको नहीं तोड़ सकता है कोई, अगर उनको तोड़ेगा तो वो फिर उस मूवमेंट को ही तोड़ देते थे, जैसे उन्होंने किया भी था। नॉन कॉपरेशन मूवमेंट जैसे ही पांच फरवरी दो उन्नीस सौ बारह को, सॉरी उन्नीस सौ बाईस को जैसे ही जो वहां की भीड़ थी उन्होंने बाईस पुलिस वालों को मार दिया था चौरी चौरा में, तो इसलिए तुरंत बारह फरवरी उन्नीस सौ बाईस को ये जो नॉन कॉपरेशन मूवमेंट था बंद कर दिया था। करना क्या था इसमें, अपने टाइटल्स को रिजाइन करना था, जो भी गवर्नमेंट पोस्ट कर रहा हो उसको रिजाइन करना था, गवर्नमेंट एजुकेशन इंस्टीट्यूशन को बॉयकॉट करना था, कोर्ट को बॉयकॉट करना था, गवर्नमेंट सर्विसेज को बॉयकॉट करना था, फॉरेन गुड्स को बॉयकॉट करना था, इलेक्शंस को बॉयकॉट करना था, फाइनली टैक्स देने को भी बॉयकॉट करना था, रिफ्यूज करना था, टैक्स नहीं देना था। एक अगस्त 1920 को ये स्टार्ट हुआ था और ये उसी दिन बाल गंगाधर तिलक जी की डेथ भी हो गई थी।
तो काफी सैड डे था। तो देखिए इसमें अब ये क्वेश्चन कई बार आ चुका है, नॉन कॉपरेशन मूवमेंट किस सेशन में पास हुआ था, तो ये मैंने कई सारी रिसर्च करके ये फाइनल जो लाइन लिखी है इसको आप रट लो एकदम पूरा, एकदम सब जगह से मैं देख चुका हूँ। सबसे पहले तो कोलकाता में इसकी बात हुई थी नॉन कॉपरेशन, ये नॉन कॉपरेशन मूवमेंट को स्टार्ट करने की, तो कलकत्ता में इसकी बात हुई, सहमति बनी थी, लेकिन फाइनली नागपुर सेशन में नॉन कॉपरेशन मूवमेंट को जो का जो रिजोल्यूशन था वो पास किया गया था। तो ये अगर पूछा जाएगा कि सबसे पहले स्पेशल सेशन के लिए कब मिले थे नॉन कॉपरेशन में, तो वो तो कोलकाता में मिले थे, लेकिन जो नॉन कॉपरेशन मूवमेंट का रिजोल्यूशन कब पास हुआ था और कहाँ पास हुआ था, वो हुआ था नागपुर के सेशन में। दोनों 1920 में ही हुए थे। तो उस, उस साल 1920 में दो सेशन हुए थे इंडियन नेशनल कांग्रेस के। पहला सेशन हुआ था कलकत्ता में स्पेशल सेशन और दूसरा हुआ था नागपुर में जो फाइनल सेशन था जब नॉन कॉपरेशन मूवमेंट का रिजोल्यूशन ये पास हुआ था इंडियन नेशनल कांग्रेस पे। इसमें गांधी जी ने जो प्रोजेक्ट किया था वो आ, मतलब ऐसा नहीं हो पाया, क्योंकि इसीलिए लिखा हुआ है गांधी रॉन्गली प्रोजेक्टेड, बोला था कि स्वराज एक साल में आ जाएगा, ऐसा नहीं हो पाया था। और उसके बाद और भी कई सारी इवेंट हो रही थी, जैसे मोपला विद्रोह हुआ था, जो मुस्लिम थे वहाँ के पीजेंट थे, उन्होंने हिंदू जो जमींदार थे उनके खिलाफ विद्रोह कर दिया था। और भी कई सारी चीजें, ये जलियांवाला बाग, नहीं सॉरी, ये चौरी चौरा जो कांड हो गया था, इसलिए जलियांवाला बाग के लिए तो नॉन कॉपरेशन चालू किया गया था, खत्म इसलिए कर दिया था मोपला विद्रोह। और ये मतलब गांधी जी का ये था कि नॉन वायलेंट होना चाहिए था, चौरी चौरा हो गया और ये मोपला हो गया, इसीलिए बंद कर दिया गया था। भारत छोड़ो आंदोलन से संबंधित है जेपी नारायण, जिनको की बोलते हैं ये जयप्रकाश नारायण, लोक नायक भी बोलते हैं इनको। ये कुछ विकिपीडिया की इंफॉर्मेशन है। ये सीताब डायरा, ये ब्रिटिश इंडिया में उस टाइम थे, सरन में है इस समय, यहाँ इनका जन्म हुआ था। और इनको ये नेशनल इंडियन नेशनल कांग्रेस से भी जुड़े रहते। फिर उन्नीस सौ सेवेंटीज में जो एक पूरे देश में एक बहुत बड़ा आंदोलन चला था इंदिरा गांधी के खिलाफ, और वो टोटल रिवॉल्यूशन जो था उस टाइम पे, जिसका कि आज भी लोग जो कंपेयर करते हैं ये आम आदमी पार्टी और केजरीवाल से कि उसके बाद जो नया आंदोलन इससे आया था, लोग ऐसा बोलते हैं, मेरा कोई ऐसा वो नहीं है, मैं वो बता रहा हूँ जो आपको न्यूज में लिखा हुआ है, जो आपको याद रखना चाहिए। तो जेपी नारायण ने नाइनटीन सेवेंटीज में इंदिरा गांधी के खिलाफ करप्शन का वो जो मूवमेंट चला था पूरे इंडिया में, उसको लीड किया था, और इनका रोल क्विट इंडिया मूवमेंट भी रहा है, में भी रहा है। उस जो करप्शन के खिलाफ वो जो चला था आंदोलन, उसका नाम था टोटल रिवॉल्यूशन। और भी कई सारे मूवमेंट से ये एसोसिएटेड रहे हैं, क्विट इंडिया से रहे हैं, सर्वोदय से रहे हैं, जेपी मूवमेंट, जेपी मूवमेंट को ही बोलते हैं टोटल रिवॉल्यूशन। तो ये कुछ modern indian history के कुछ फैक्ट थे।
ये ऐसे फैक्ट थे जो कई सारे एग्जामों में पहले पूछे जा चुके हैं और ऐसा भी हुआ है कि एक ही टॉपिक टॉपिक से पाँच छह क्वेश्चन आ चुके हैं, उन्हीं सब के फैक्ट कलेक्ट करके मैंने आप में इसको, आपको इसमें दे दिया। State PCS exams, SSC exams, railway exams और UPSC के जितने भी, देखिए UPSC में भी जो क्वेश्चन आते हैं history से रिलेटेड, modern history से, वो फैक्चुअली आते हैं। तो ये जो वीडियो है सबके लिए इंपॉर्टेंट होगा, UPSC, स्टेट PCS, SSC, CGL और Railway और किसी भी एग्जाम के लिए। और ये इसमें जो भी बहुत ही मोस्ट इंपॉर्टेंट modern history के कॉन्सेप्ट्स और most important one liner GK वो सब है, आप इसको देख लीजिएगा एक बार एग्जाम में जाने से पहले। और ऑल द बेस्ट आपका जो एग्जाम होने वाला है BPSC का और MPPCS का। ये हमारा पेज है, आप इसको फॉलो कर सकते हैं W W W dot Facebook dot com slash study for civil services. और ये हमारा ग्रुप है, इसको भी फॉलो कर सकते हैं Facebook dot com slash groups slash study for civil services. ये हमारा ग्रुप है, इसको फॉलो कर सकते हैं आप। और ये मैं हूं, अगर आप मुझसे कोई भी किसी भी टाइप का असिस्टेंस या चाहते हैं कि लगता है कि मैं आपकी हेल्प कर सकता हूं तो आप मुझे बिल्कुल ज्वाइन कर सकते हैं। किसी का कोई कमेंट हो या क्वेश्चन हो तो देख लेते हैं। नहीं, हाँ रानू यादव जी, वो तो बात है कि नहीं, कुछ लोग मुझे कमेंट करते रहते हैं कि मैं एस में इस कर देता हूँ। आज क्विज नहीं होगी कल, क्योंकि बहुत ज्यादा हम लोगों ने दो घंटे की लगातार क्विज की थी और उसकी वजह से हमारा शेड्यूल भी बिगड़ा था और हमको फिर फाइनली गाली खाने को भी मिली थी। आप ही सब लोगों ने बहुत प्यार से गालियां दी थी हमको। साफ नहीं आ रहा, देखिए ऐसा है जो भी हम जब भी वीडियो बनाते हैं उसके आप एक दो घंटे बाद देख लिया करो। यूट्यूब में प्रोसेसिंग टाइम लगती है, वो यूट्यूब का है, हम लोगों ने कुछ नहीं कर रखा है उसमें। तो इसमें आपका एक दो घंटे बाद वो वीडियो क्लियर हो जाएगा, आप उसमें देख लीजिएगा, बिल्कुल सही आ जाएगा साफ। एमपी PCS एग्जाम डेट हो गई, हाँ नोटिफिकेशन आ गया, मैंने पेज में दिया भी था आपको। क्लियरिटी नहीं आ रही है विकास जी तो आप बाद में देख लीजिएगा। जाता है, हाँ बिल्कुल आपके सबके मैसेज आते हैं। सोनम दो दिन आगे बढ़, हाँ दो दिन आगे बढ़ गई, बारह तारीख को है, नौ तारीख है आज तो बारह तारीख को है, इसीलिए मैंने ये आपके लिए वीडियो बनाया कि रीजन टाइप हो जाएगा। हिंदू पैट्रियट, हाँ ये क्वेश्चन पूछा था मैंने, ये गिरीश चंद्र घोष ने ये स्टार्ट किया था। एक दो और क्वेश्चन पूछ लेता हूँ। ईस्ट इंडियन एक डेली है, वो किसने किया था बता दीजिए आप, किसने स्टार्ट किया था। फिर उसके अलावा तत्व बोधनी पत्रिका किसने स्टार्ट किया था, इंडियन मिरर किसने स्टार्ट किया था, कौन इंडिया इंडियन नेशनल कांग्रेस का प्रेसिडेंट था जब स्वराज पार्टी बनी थी और वो सेशन का नाम क्या था, लाहौर रिजोल्यूशन जो 1940 में लिया गया था, उसमें जब मतलब मुस्लिम की जो डिमांड थी सेपरेट स्टेट की, उस टाइम का वॉइस राय ऑफ इंडिया कौन था? ये कुछ क्वेश्चन है आपके लिए, आप इसमें आंसर बताइएगा। इंग्लिश में मैं इसमें करता हूँ और मैं इंग्लिश में बोलता हूँ। मैंने पहले इंग्लिश में बनाने की कोशिश की थी, लेकिन मेरी इंग्लिश आप लोगों को समझ में नहीं है और ना आप लोगों ने इसमें कोई अच्छा रिस्पॉन्स दिया, तो इसलिए मैंने उसमें बनाना बंद कर दिया। और मैं ऐसी लैंग्वेज में बनाता हूँ जिसमें मैं भी अच्छे से बोल सकूँ, आप भी अच्छे से समझ सकें और कोई कंफ्यूजन ना रहे। हिंदी लिटरेचर के मैं बना रहा हूँ, देखिए हिंदी लिटरेचर के तो नहीं बना सकता हूँ मैं, हिंदी जो ग्रामर आती है, जो आपका ये सब पत्र लेखन और ये सब, इस पे मैं बना दूंगा जरूर। यूपी पीसीएस के लिए मैं सीरीज की तैयारी कर रहा हूँ उसकी। चमकी की बीमारी, हाँ यार मैं सुन रहा था ये, अब पता नहीं है, सब न्यूज में तो आया था और द हिंदू में कई सारे पेपरों में दिखा रहे थे, और मैंने उसका वीडियो डाला तो उसमें भी लोग गरियाने लगे कि नहीं ऐसा नहीं है। मतलब जितने सारे न्यूज़पेपर थे सब में लोग, कोई भी अगर आप काम करना चाहें तो उसमें दिक्कत तो हो ही जाती है कुछ ना कुछ लोगों को, पता नहीं है। अब रानू यादव जी थैंक्स, आपने मुझे बोला ऐसा, अप्रिशिएट किया कि नाइस वे टू टीच, लेकिन लोग, लोगों को लगता है कुछ कि मैं बोल नहीं पाता हूँ, शायद क्विज आज नहीं हो पाएगी, शायद नहीं हो पाएगी। अभी मैंने क्विज के लिए इसीलिए आपको मैंने कुछ क्वेश्चन दे दिए, आप बिल्कुल करिए। हिंदी में तो सही है ही, और मेन बात ये भी है ना कि यार फिर अभी मैं इंग्लिश बोलूंगा, फिर आप बोलोगे कि मेरी इंग्लिश पुअर है, मैं इंग्लिश बोल नहीं पाता हूँ। आप हिंदी में भी इतना बोल देते हो जब आप लोग तो कि आप हिंदी नहीं बोल पाते हो, आप एस नहीं बोल पाते हो, हर हर चीज में आई एस लगा देते हो, तो फिर इंग्लिश में क्या करोगे आप लोग। खैर जो भी है, ये मैंने आप सब लोगों के लिए ये एक रिवीजन का ये वीडियो डाल दिया है, इसमें आपका एग्जाम होने वाला है तो उसके लिए मेरी तरफ से छोटा सा आपके लिए तोहफा है, आप इसको रिवीजन कर लीजिएगा। और ये सब फैक्ट मैंने बहुत दिनों, मतलब कल रात से मैं बैठा हूँ, देखिए मैं नाइट आउट पूरा मारता हूँ, मैं रात में नहीं सोता हूँ, मैं दिन में सोता हूँ, और पूरी रात भर बैठ के मैंने पीडीएफ बनाई है, हिंदी इंग्लिश और जगह जगह से फैक्ट कलेक्ट करके किया है इसमें। हाँ वो बात तो है, नहीं वो वो भी बात है कि जो इंग्लिश लैंग्वेज है और इंडिया के लोग जो होते हैं ना, देखिए कोई भी इंग्लिश चाहे जितनी भी बोल ले, एक मैं आपको दिल की बात बताता हूँ, अगर आप इंग्लिश देखिए बोलना तो सबको आता ही है आजकल, नॉर्मली तो इतना सब बोल ही सकते हैं, लेकिन बात यह है कि कि अगर आप जो हम इंडियंस होते हैं ना, वो इंग्लिश में सोचते नहीं है। कोई भी अगर हम थॉट हमारे अंदर होता है तो हम चाहे जितना भी अच्छा इंग्लिश स्पीकर हो, अगर वो इंग्लिश बोल रहा है तो वो पहले अपने दिमाग में सोचेगा हिंदी में, फिर उसको ट्रांसलेट करके इंग्लिश में बताएगा। तो हम वैसे अंग्रेज नहीं है ना, इंडिया में पैदा हुए हैं, तो सोचोगे तो आप हिंदी में ही ना, तो इसीलिए इंग्लिश में ही ज्यादा मजा आता है। और मैंने देखा भी है कि वो वाले वीडियोस चलते भी हैं, तो इसीलिए मैंने प्योर इंग्लिश में और प्रॉपर इंग्लिश में ना अपने आप को दुख दिया ना आप लोगों को दुख दिया।
और इसी लैंग्वेज में इसीलिए हम कंटिन्यू कर रहे हैं, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को समझ में भी आता है इसमें। कल की क्विज थी और इसीलिए अभी मैंने उसके लिए जो टॉप थ्री विनर थे उनका आज रात तक हम उनको मेल भेज देंगे और बता देंगे क्या क्या प्रोसेस है। जो टेक्निकल वर्ड में प्रॉब्लम आती है आप मुझे बता दो यार, मैंने इसीलिए तो बताया आपको, अपना पर्सनल प्रोफाइल भी दिखा दिया है कि अगर आपको कोई वैसी दिक्कत हो तो आप मुझसे पर्सनली भी पूछ सकते हो। कोई भी दिक्कत हो और किसी भी टाइप की अगर मुझ आपको लगता है कि मैं आपकी हेल्प कर सकता हूँ तो बिल्कुल आप मुझे डायरेक्ट मैसेज करके कांटेक्ट कर सकते हैं, और या तो हमारे ग्रुप में या फिर फेसबुक पेज में कहीं भी लिख सकते हैं आप। एमपी pcs में नहीं, नहीं एमपी pcs में बजट से क्वेश्चन कैसे आएंगे? अभी बजट तो अभी आया। देखिए कोई भी पेपर होता है ऐसा स्टेट pcs का तो जनरली लगभग पंद्रह एक महीने पहले तो बना ही लिया जाता है, तो आप लास्ट के पंद्रह बीस दिन का तो छोड़ सकते हैं। लेकिन जो आने यूपी pcs में जरूर आएगा, ये बात ध्यान रखिएगा आप। यूपी pcs पेपर होगा मई में, और मई के मई में होगा, मतलब फर्स्ट या सेकंड वीक में, तो उस टाइम तो जरूर आएगा क्योंकि बजट काफी पहले आ चुका है। और बाकी यूपी pcs के लिए मैं तैयारी कर रहा हूँ, अभी बहुत जल्दी स्टार्ट होगी सीरीज। यूपी pcs के लिए मैं कई सारे वीडियो पहले भी आपको बता चुका हूँ, आप देखिएगा। कोई भी आपको वीडियो अगर ये ढूंढना है कि स्टडी फॉर civil services मैंने बनाया है उसको कि नहीं, आप उस वीडियो का टॉपिक इसमें यूट्यूब में सर्च करिए और by study for civil services लिख दीजिए, आपको कई सारे वीडियो मिल जाएंगे। अगर उस पर हमने बनाया हुआ है तो बिल्कुल मिल जाएगा। नहीं करंट अफेयर तो हम डालते ही हैं, इसमें अपलोड करते हैं। ये अभी करंट अफेयर जितना भी बचा हुआ है अभी लास्ट के एक दो वीक का, वो आज, आज या कल आ जाएगा। धर्मेंद्र गुप्ता जी, हाँ मैंने आपका नाम लिया था, मैं आपका देख रहा था। देखिए धर्मेंद्र गुप्ता जी, ऐसा है ना कि हमारे यहाँ प्रोसेस ऐसी है कि जब ऑनलाइन मेगा क्विज हो रही है तो हमारे पास देखिए बीस एमबीपीएस का नेट है, तो हमारे पास बहुत फास्ट नेट है, हमने लिया है स्पेशली पैसे अपने खुद के अपनी जेब से खर्चे करके, इतनी तो मेरी अर्निंग भी नहीं होती है, तो अभी मेरा लॉस ही होता है ये सब वीडियो बनाने में, कोई कंट्रीब्यूशन भी नहीं आता है, लेकिन मैं इसीलिए लगा रहता हूँ कि कभी ना कभी तो होगा। तो इसमें प्रोसेस ये है कि अगर हमने क्वेश्चन पूछा और जिसका भी आंसर सबसे पहले हमारे पास आएगा वो भी करेक्ट, हम उसी को मानेंगे। वैसे आप टेंशन मत लो, जो नेक्स्ट क्विज होगी वो मैं लूंगा, और उसमें दूसरी बात ये भी है कि उसमें हम ऑप्शन नहीं देंगे, हम आपसे क्वेश्चन पूछेंगे और आपको लिख के बताना पड़ेगा। लेकिन प्रोसेस वही रहेगी कि जो भी पहले आंसर देगा, जो सबसे पहले करेक्ट आंसर देगा, हम उसी को मानेंगे, उस क्वेश्चन का विनर मानेंगे उसी बंदे को। रानू यादव जी, आप उसमें देख लीजिए ना आपकी एज लिमिट क्या है, एज जो बत्तीस तक है, अगर आप बत्तीस के अंडर है तो आप बिल्कुल एलिजिबल हैं। और pcs की तैयारी देखिए, ias pcs की तैयारी लोग एक ही साथ करते हैं, जो ias का सब्जेक्ट होता है जनरली आजकल pcs एग्जाम में भी वही सब फैक्ट पूछ रहे हैं, और UPSC में तो आजकल फैक्चुअल क्वेश्चन आ रहे हैं कई बार, जो लास्ट प्रीलिम्स हुआ था उसमें भी कई लोगों ने देखा भी था, ऐसा करंट अफेयर्स पूरा पूछ लिया था।
अम, अमृताज जी देखिए ऐसा है, आपको हमारी अगर पूरी पीडीएफ चाहिए तो या तो आपको हमारी क्विज जीतनी पड़ेगी, मेगा क्विज, और या तो आप हमारा ही कोर्स ले सकते हैं। हर ये डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, गेट ऑल पीडीएफ, ये कोर्स है, एक साल के लिए आपको मिल जाएगा। जितनी भी हम डेली एक दो पीडीएफ बनाते रहते हैं वो हम आपको भेज देंगे इसमें। आप ये कोर्स ले लीजिए, इसमें इससे कुछ हम लोग को कंट्रीब्यूट भी कर दीजिए, हम भी आपके लिए इतना करते हैं, आप भी कुछ कर दीजिए, इससे हमको कंट्रीब्यूशन भी मिल जाता है थोड़ा। और ये आपको पूरी एक साल तक डेली जितनी भी पीडीएफ होंगी अपने आप मेल मिल जाएगी। नहीं ऐसा तो नहीं है, लोग निकालते तो इंसान ही है, नॉर्मल इंसान लोग ही हैं निकालते हैं। टफ तो अब ऐसे यूपी पीसीएस भी ऐसा सरल नहीं है। देखिए 270 सीटें आएंगी इस बार और कितने सारे लोग आवेदन करेंगे, चार साढ़े चार लाख लोग यूपी पीसीएस में फॉर्म भरेंगे। और वैसे ही यूपी UPSC में भरते हैं आठ लाख के करीब, उसमें एक हजार सीटें होती हैं। ऐसे यूपी पीसीएस जो स्टेट पीसीएस होता है उसमें भी दो तीन सौ सीटें होती हैं। टफ तो आईएएस पीसीएस सब कुछ है और इजी भी है अगर आप लगातार लगे रहो तो, ऐसा टफ तो नहीं होता है कुछ। चलिए बाकी अभी मैं इसमें इसको एंड करता हूँ, काफी देर हो गई इस वीडियो को, मुझे बोलते बोलते भी मेरा गला सूख गया है। चलिए थैंक यू फॉर लिसनिंग, और इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा सब्सक्राइब कर दीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा लोगों को कि जो और भी। तो धर्मेंद्र गुप्ता जी आप टेंशन मत लेना, आप फिर से इस बार आना, और इस बार आपको जो भी लोग इस बार सुनना है मुझे, मेगा क्विज जो होगी उसमें आपको आंसर लिख के बताना पड़ेगा। प्रोसेस वही रहेगी कि जो सबसे पहले आंसर जिसका हमारे पास आएगा, देखिए हमारे पास सबसे फास्ट नेट है, आप अपना नेट फास्ट करवा के करिए उसमें। और ये जो क्विज है, अब मैं अभी सोच रहा हूँ कि कुछ ऐसी क्विजें भी रखा करूंगा, उसमें प्राइस नहीं रखा करूंगा, लेकिन आपके रिवीजन के लिए और आपका जैसे कई सारे पेपर लगे रहते हैं तो इससे आपका मान लीजिए रिवीजन भी हो जाएगा और मैं कुछ कुछ उसमें फैक्ट बताता रहूंगा, वो हम स्टार्ट करेंगे ऐसी क्विज। और क्विज से आपका फायदा भी होता है काफी, ये कंपटीशन भी रहता है कि कई सारे लोग एक जगह लगे हुए हैं। कल मैं कमेंट देख रहा था कि पहली बार हमने की थी और दो ही लोग हैं, तो मैं, मैं हम लोग मैनेज करने में भी थोड़ी सी दिक्कत जरूर हुई थी। और जो हमारी एक कुछ और टेक्निकल सपोर्ट करते हैं हमको, वो अभी नहीं थे हमारे साथ प्रेजेंट, इसलिए भी दिक्कत थी। तो चलिए अभी इसको रखते हैं और आप इसको शेयर कर दिएगा ज्यादा से ज्यादा लोगों से कि ज्यादा लोग देख सकें और अपना रिवीजन कर सकें एमपी पीसीएस, बीपीपीएससी और जो भी एग्जाम है उनसे पहले। Thank you for listening.